The king eternal monarch जो कि एक रोमांटिक फैंटेसी सुपरनैचुरल ड्रामा है, जिसमें हमें टाइम ट्रैवल, पैरेलल वर्ल्ड और मल्टीपल टाइमलाइंस का कंसेप्ट देखने को मिलेगा। तो ये कहानी सेट है कोरिया में, लेकिन दो अलग दुनिया की। सिंपली कहूँ तो अपना हीरो बिलोंग करता है किंगडम ऑफ कोरिया से और हीरोइन बिलोंग करती है एक पैरेलल वर्ल्ड के रिपब्लिक ऑफ कोरिया से। तो कहानी की शुरुआत में हमें एक जादुई बांसुरी के बारे में बताया जाता है, जिसमें असीम शक्तियाँ हैं। जिसके पास भी ये बांसुरी होगी वो दुनिया में राज कर सकता है, वो टाइम ट्रैवल कर सकता है, अलग पैरेलल वर्ल्ड में जा सकता है, महामारी ठीक कर सकता है, बारिश ला सकता है। ऐसे बहुत सारे पावर्स थे उस बांसुरी में जो अभी किंगडम ऑफ कोरिया के राजा के पास। साल था 1994 का, जब राजा के सौतेले भाई लिरिम ने उस बांसुरी को हासिल करने का डिसाइड किया। लिरिम ने अपने कुछ सोल्जर्स के साथ मिलकर राजा के प्राइवेट पैलेस में जाकर उन्हें मार दिया और बांसुरी लेकर वो निकलने ही जा रहा था, लेकिन तभी राजा का आठ साल का बेटा लिगोन वहाँ पर आ जाता है, जिसे बांसुरी की आवाज यहाँ तक खींच लाई थी। राजा को मरा हुआ देखकर वो भागकर उनके पास आता है। लिरिम उसे देखकर कहता है कि अब तुम एक अनाथ हो। जो सुन लिगोन वहाँ पड़ी एक तलवार बहुत ही मेहनत से उठाता है और लिरिम की ओर वार करता है, जिससे लिरिम के हाथ की बांसुरी दो टुकड़ों में कट जाती है। लिगोन उसी के साथ ही रॉयल गार्ड्स को ऑर्डर करता है गद्दार लिरिम को जेल में डालने का, पर उसे पता नहीं था कि ये सभी लिरिम के साथ ही मिले हुए हैं, इसीलिए वो सभी लिगोन पर गन तान देते हैं। पर लिरिम गुस्से में बांसुरी के टुकड़े से लिगोन के गर्दन पर वार कर देता है। लिगोन को वो मारने ही वाला था कि तभी अचानक वहाँ पर एक कैप पहना हुआ मास्क मैन आ जाता है, जो लिरिम के सोल्जर्स पे गोली चलाने लग जाता है। तो वो बंदा अकेले इन सब का सामना करता है। अब इन गोलीबारी की आवाज सुनकर राजा के रॉयल गार्ड्स इस तरफ आने लगे थे, जिसे देख लिरिम बांसुरी का एक हिस्सा लेकर ही यहाँ से भाग निकलता है। वहीं पर हम देखते हैं बांसुरी का दूसरा हिस्सा लिगोन के पास था। लिगोन जख्मी पड़ा था, तभी वो मास्क मैन उसे चेक करने आता है। लिगोन उसका चेहरा देख तो नहीं पाता, पर उस मास्क मैन के पास से एक आईडी कार्ड लिगोन के हाथ में रह जाता है और वो मास्क मैन यहाँ से चला जाता है। इधर लिरिम भागते हुए एक बैम्बू फॉरेस्ट में चला आता है, जहाँ उसके हाथ में बांसुरी का एक हिस्सा होने की वजह से उसके सामने एक पोर्टल खुल जाता है, जिसके पार जाते ही वो रिपब्लिक ऑफ कोरिया में पहुंच जाता है। न्यूज़पेपर्स और बैनर्स देखकर उसे पता चलता है कि इस देश का नाम रिपब्लिक ऑफ कोरिया है और ये देश नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया में डिवाइडेड है। वो समझ ही रहा था कि यहाँ क्या चल रहा है, तभी वो अपने सौतेले भाई राजा के हमशक्ल से टकराता है और यहाँ पे भी लिरिम उसका भाई था, जिसे देख हमशक्ल हैरान होता है क्योंकि इस दुनिया का लिरिम बचपन से ही अपाहिज था। ये सब देखकर लिरिम समझ जाता है कि ये वही दूसरी दुनिया है जिस बारे में उसने इस जादुई बांसुरी के बारे में पढ़ते हुए सुना था। तो लिरिम राजा के हमशक्ल से उसके घर ले जाने के लिए कहता है, जहाँ जाकर वो राजा के हमशक्ल को मारता है, फिर अपने अपाहिज हमशक्ल को भी मार देता है। तभी वहाँ पर इस दुनिया का लीगोन आ जाता है, जो उसे देख लेता है। तो लिरिम उसे भी मार देता है। ये सब देखकर लिरिम समझ जाता है कि इस पैरेलल वर्ल्ड में किंगडम ऑफ कोरिया के सभी लोगों की हमशक्ल हैं, बस यहाँ उन सब की जिंदगी अलग है। वहीं इधर किंगडम ऑफ कोरिया में राजा का डेथ सेरेमनी शुरू होता है, जहाँ आठ साल की उम्र में ही अगला राजा बनने के बाद लिगोन अपनी पहली ड्यूटीज निभाता है, अपने पिताजी के डेथ सेरेमनी का रिचुअल पूरा करके। अब क्योंकि राजा को उनके सौतेले भाई ने ही मारा था, इसीलिए रॉयल कोर्ट ने राजा के सारे चचेरे भाई और फैमिली मेंबर्स को देश निकाला दे दिया। इधर रिपब्लिक ऑफ कोरिया में लिरिम बांसुरी के पावर्स को इस पैरेलल वर्ल्ड के चक्कर को समझ चुका था, इसीलिए वो अपने हमशक्ल की डेड बॉडी को किंगडम ऑफ कोरिया जाकर समंदर के किनारे फेंक देता है, जिससे किंगडम ऑफ कोरिया के लोगों को बिलीव हो जाता है कि गद्दार लिरिम मर चुका है। इधर आठ साल का छोटा राजा लिगोन अपने डैड के डेथ से बहुत दुखी होता है। तभी उसकी मुलाकात हुई नन्हे जोयोंग से, जो उसे चीयर अप करने आता है। हर जगह वो लिगोन के पीछे पीछे ही जाता है, इसलिए लिगोन को काफी चिढ़ होता है। तो उससे पूछता है कि तुम बार बार अंदर कैसे आ जाते हो, आखिर तुम हो कौन और तुम्हारे डैड कौन है? जोयोंग कहता है कि मेरे डैड तुम्हारे डैड के दोस्त हैं। लीगोन सारे रिचुअल्स को पूरा कर लेता है। इसके बाद वो बहुत ज़्यादा रोता है क्योंकि अब वो अकेला हो चुका था। तो उसे हेड कोर्ट लेडी कंसोल कर रही होती है। जोयोंग भी हमेशा की तरह उसके पीछे आ जाता है और लीगोन को रोता हुआ देखकर ये भी बैठकर बहुत ज़्यादा रोने लग जाता है। उसे देख लीगोन उठकर एक तलवार लेकर आता है और जोयोंग को रोना बंद करने के लिए कहता है और बताता है कि आज से तुम मेरे अटूट तलवार हो, इसीलिए रोना बंद करो। इससे जोयोंग चुप हो जाता है और यहीं से इनकी दोस्ती हो जाती है। इधर समंदर के किनारे से लिरिम की जो डेड बॉडी मिली थी, उसकी ऑटोप्सी राजकुमार बोयोंग करते हैं, जो कि लीगोन के पिताजी के चचेरे भैया थे। वो एक डॉक्टर भी थे और सिर्फ़ उन्हें ही किंगडम ऑफ़ कोरिया में रहने का इजाज़त था। तो वो लिरिम की डेड बॉडी का ऑटोप्सी करते हैं। इसमें वो समझ गए थे कि ये लिरिम की बॉडी नहीं है, पर अभी सिचुएशन को संभालने के लिए उन्हें ये झूठ बोलना ही पड़ेगा कि यही गद्दार लिरिम की बॉडी है और उसकी मौत रॉयल गार्ड्स के गोली से ही हुई है, जिसके बारे में वो हेड कोर्ट लेडी को बताते हैं। इधर लिरिम तो बिंदास दोनों दुनिया में ट्रैवल कर रहा था, जहाँ वो किंगडम ऑफ़ कोरिया में उसके जो साथी सोल्जर्स थे, उन सभी को इस दुनिया से रिपब्लिक ऑफ़ कोरिया में ले जाता है, जिसके बाद हमें पच्चीस साल बाद का सीन दिखाया जाता है। साल था 2019 का। किंगडम ऑफ़ कोरिया में राजा लीगोन घुड़सवारी करने जाने की तैयारी कर रहा था। वहीं जोयोंग राजा के रॉयल गार्ड्स का कैप्टन बन गया था। हॉर्स राइडिंग के लिए जाने से पहले लीगोन अपने रूम की ओर जाता है, जहाँ पर हेड कोर्ट लेडी जिन्हें लीगोन दायमा कहकर बुलाता है तो वो लीगोन के रूम में टेलिस्मैन छुपा कर रख रही थी, ताकि वो सेफ़ रहे और उसे एक अच्छी लाइफ पार्टनर मिले। लेकिन लीगोन उन्हें ये सब छुपाते हुए देख लेता है तो वो ये सारे टेलिस्मैन निकाल कर डस्टबिन में फेंक देता है और कहता है कि दायमा, मैंने आपको बताया है ना कि मुझे अभी शादी में कोई इंटरेस्ट नहीं है, इसीलिए मेरे कमरे में अब से ये टेलिस्मैन छुपाना बंद करो। ये बोलकर वो अपनी घुड़सवारी करने चला जाता है, पर दायमा दोबारा से वो टेलिस्मैन लीगोन के रूम में छुपा देती है। तो घुड़सवारी के बाद प्राइम मिनिस्टर को लीगोन से मिलने आती है, जहाँ वो हर हफ़्ते लीगोन को रिपोर्ट देने आती तो है, पर वो उससे कुछ ज़्यादा ही चिपकती है, जिससे प्रेस वाले उनकी साथ में फ़ोटोज़ खींच लेते हैं, जिससे पब्लिक में इन दोनों के रिलेशन को लेकर गॉसिप चलती रहती है। इधर दायमा तो लीगोन की शादी कराने के पीछे पड़ी ही रहती है, पर लीगोन का हमेशा एक ही जवाब रहता है कि उसे अभी शादी नहीं करनी है। इसके बाद लीगोन एक रोइंग कॉम्पिटिशन में पार्टिसिपेट करता है, जहाँ बहुत सारे लोग इस कॉम्पिटिशन को देखने आए थे, लेकिन तभी उस भीड़ में हम एक लड़की को भागते हुए देखते हैं, जिसने एक रैबिट हुडी पहनी हुई थी और उसके पीछे कुछ गुंडे पड़े हुए थे। लीगोन इस रोइंग कॉम्पिटिशन को जीत जाता है तो वो अपनी टीम के साथ जीत की खुशी मना ही रहा था कि तभी उन गुंडों में से एक हवा में गोली चला देता है, जिससे सब लोग डर कर ज़मीन पे बैठ जाते हैं। तो ये गुंडा उस लड़की को बाहर निकलने के लिए कहता है। इतने में लिगोन के सारे गार्ड्स उन्हें घेर कर खड़े हो जाते हैं और उन गुंडों को अरेस्ट कर लेते हैं। जोयोंग लिगोन को प्रोटेक्ट कर रहा था, पर तभी लिगोन उस रैबिट हुडी वाली लड़की को देखता है, जो मौका देकर भागने लग जाती है। तो लिगोन उसके पीछे भागने लग जाता है, काफ़ी दूर तक उसका पीछा करता है, लेकिन एक जगह पर आकर उसे मिस कर देता है। कुछ ही देर बाद उसे ढूंढता हुआ जोयोंग भी यहाँ पर पहुँच जाता है और उसके अचानक यहाँ आने के बारे में पूछता है। लिगोन कहता है कि मैंने उस हुडी वाले पर्सन को देखा। जोयोंग को कुछ समझ नहीं आता तो पैलेस में आने के बाद उससे अच्छे से पूछता है कि आखिर वो कौन था जिसके पीछे आप इतनी दूर भागे थे। लिगोन कहता है कि उस हुडी पहने मिस्टीरियस पर्सन को भागता हुआ देखकर मुझे लगा कि वो वही पर्सन था जिसने मुझे पच्चीस साल पहले बचाया था। तो गुआन आज तक उस मिस्टीरियस मास्क मैन को ढूंढ रहा था जिसने उसे लिरिम से बचाया था। लिगोन एक किताब निकालता है, इसके अंदर वो आईडी कार्ड होता है जो पच्चीस साल पहले उस मिस्टीरियस मास्क मैन के पास से लिगोन को मिला था और ये आईडी कार्ड था सियोल पुलिस स्टेशन की लेफ्टिनेंट जोंग तेउल की।
जो कि कहानी की फीमेल लीड है। लिगोन आईडी कार्ड को देखता है, जिसमें आईडी इशूइंग डेट थी 11 नवंबर 2019 की। लिगोन आज का डेट चेक करता है तो आज था 10 सितंबर 2019 इसीलिए गोवन को आज तक समझ नहीं आया था कि आईडी कार्ड 11 नवंबर 2019 में कैसे इशू हो सकता है, जो डेट अभी तक आया ही नहीं था। इधर हम रिपब्लिक ऑफ़ कोरिया में तेउल को देखते हैं, जो कि अपनी टीम के साथ मिलकर गुंडों को पकड़ती है और अपने डिटेक्टिव फ्रेंड शिंजे के साथ मिलकर एक मर्डर केस की छानबीन भी शुरू करती है। इधर लिगोन को दोबारा से वो रैबिट हुडी पर्सन दिखाई देता है तो लिगोन अपने घोड़े में चढ़कर उसके पीछे जाने लगता है। इसका पीछा करते हुए वो उसी बैम्बू फॉरेस्ट में पहुँच जाता है, जहाँ गोवन के पास उस जादुई बांसुरी का टुकड़ा होने की वजह से पैरेलल वर्ल्ड का पोर्टल खुल जाता है। इसके अंदर जाते ही गोवन भी रिपब्लिक ऑफ़ कोरिया में पहुँच जाता है और इस पोर्टल के खुलने की वजह से इस दुनिया में टाइम कुछ देर के लिए रुक जाता है, जो इस वक्त रिपब्लिक ऑफ़ कोरिया में मौजूद लीरिम को महसूस होता है। इधर तेउल ट्रैफ़िक में होती है, तभी वो अपने कार की साइड से घोड़े पर लिगोन को जाता हुआ देखती है। लिगोन को घोड़े पर देखकर सभी लोग तो हैरान रह जाते हैं। तो तेउल उसे रास्ते से घोड़े को हटाने के लिए कहती है, पर लिगोन को उसकी आवाज़ सुनाई नहीं देती। तो तेउल अपनी कार के ऊपर पुलिस वाली सायरन लगाती है और अपनी कार लेकर उसके सामने चली जाती है और उसे अपना घोड़ा लेकर रास्ते से हटने के लिए कहती है। लिगोन तो तेउल को देखकर हैरान रह जाता है तो वो घोड़े से उतरकर उसके पास जाता है और उसके गले में टंगी आईडी कार्ड देखता है और उसे कहता है कि फाइनली मैंने तुम्हें ढूंढ ही लिया, लेफ्टिनेंट जोंग तेउल। इससे पहले तेउल से कुछ पूछती, लिगोन तेउल को गले लगा लेता है, जिससे तो तेउल भी शॉक्ड रह जाती है, पर फिर उसे दूर हटाकर कहता है कि अबे वो कर क्या रहा है, आईडी देखकर समझ नहीं आया कि मैं कौन हूँ। इस पर लिगोन कहता है कि तो तुम इस दुनिया में थी। तो तेउल पूछते कि तुम हो कौन और तुम्हारा नाम क्या है, तुम्हारा आईडी कार्ड दिखाओ। लिगोन कहता है मेरा कोई आईडी कार्ड नहीं है। तो तेउल पूछते फिर तुम्हारा नाम क्या है और तुम हो कहाँ से। लिगोन बताता है कि मैं किंगडम ऑफ़ कोरिया का राजा हूँ और मैं एक टाइम एंड स्पेस के पोर्टल में ट्रैवल करके इस दुनिया में पहुँचा हूँ। पहले मैं यहाँ सब कुछ देखकर कंफ्यूज था, पर अब मुझे समझ आ गया है कि ये एक पैरेलल वर्ल्ड है। पर तेउल को उसकी बातें बकवास लगती है, इसलिए वो लिगोन को ट्रैफ़िक रूल वायलेट करने के लिए और एक ऑन ड्यूटी पुलिस ऑफिसर को बिना परमिशन के टच करने के लिए अरेस्ट करके पुलिस स्टेशन ले जाती है, जहाँ रिकॉर्ड में लिखने के लिए वो उसका नाम पूछती है। लेकिन लिगोन तो उसे बस यही कहे जा रहा था कि मैं तुम्हें अपना नाम बता तो सकता हूँ, पर तुम मेरा नाम नहीं ले सकती। तो उसकी बकवास बातें सुन तेल उसका नाम गेदोंग करके लिख देती है और लिगोन का सारा सामान सीज कर लेती है। उन्हें चेक करके उसके बारे में पता लगाने के लिए तो उसके पास से किंगडम ऑफ़ कोरिया के कुछ कार्ड्स मिलते हैं और वहाँ के करेंसी नोट्स जिन्हें तेउल नकली समझकर सीज कर लेती है और उन्हें चेक करने के लिए भेज देती है। फिर लिगोन के बारे में पता करने के लिए उसके फिंगरप्रिंट्स भी ले लेती है। इधर किंगडम ऑफ़ कोरिया में दायमा भी काफ़ी परेशान होती है गोवन के अचानक गायब होने की वजह से। इधर जोयंग भी अपने रॉयल गार्ड्स के साथ लिगोन को ढूँढने में लगा हुआ था, जहाँ बैम्बू फॉरेस्ट में आकर उसे लिगोन के घोड़े के पैरों के निशान मिलते हैं। घोड़ा लेकर जाने से पहले लिगोन ने गार्ड से कहा था कि जोयोंग को बता देना कि मैं उस रैबिट हुडी पर्सन के पीछे जा रहा हूँ। जो जानकर जोयोंग उन गुंडों से पूछताछ करने जाता है जो लोग उस रैबिट हुडी पर्सन के पीछे पड़े थे। तो वो जोयोंग को बताते हैं कि वो एक लड़की है जिसका नाम लूना है, जो उनका पैसा लेकर भागी थी। तो जोयोंग पुलिस से उस लड़की को जल्दी ढूँढने के लिए कहता है। इधर तेउल लिगोन को जेल में बंद कर देती है, जहाँ लिगोन तो अंदर बैठने के लिए चेयर भेजने के लिए कहता है, क्योंकि राजा साहब तो कभी ज़मीन पे बैठे नहीं थे। पर तेउल इसकी कोई बात ही नहीं सुनती। तभी यहाँ पर यूनसप नाम का एक बंदा आता है जो कि किंगडम ऑफ़ कोरिया के जोयोंग का हमशक्ल था। उसे यहाँ पर देखकर लिगोन तो शॉक्ड रह जाता है, तो उसे बुलाने लग जाता है कि वो जोयोंग मैं यहाँ पर हूँ। यूनसप तेउल से पूछता है कि ये है कौन और ये मुझे जोयोंग क्यों कह रहा है। तेउल कहती है कोई पागल जो अपने आप को राजा कहता है। तो यूनसप इस दुनिया में पुलिस ट्रेनी था इसीलिए वो तेउल को कुछ डॉक्यूमेंट्स देकर नाचते हुए यहाँ से जाने लगता है, जिसे देख लीगोन कहता है कि ये जुयोंग तो नहीं हो सकता। तभी तेउल को फॉरेंसिक से कॉल आता है तो तेउल फॉरेंसिक ऑफिसर से मिलने जाती है, जिससे उसे पता चलता है कि लीगोन का फिंगरप्रिंट उनके देश के किसी भी इंसान से मैच नहीं करता, जो सुन तेउल हैरान होती है। पर ऑफिसर कहती है कि शायद ये कोई मिसिंग चाइल्ड हो सकता है, इसीलिए इसका डीएनए टेस्ट करने के लिए इसके कुछ सैंपल्स ले लेना। तो तेउल लीगोन को अपना मुंह खोलने के लिए कहती है, उसके सलाइवा का सैंपल लेने के लिए। लीगोन उसे कहता है कि मेरी फिंगरप्रिंट से मेरे बारे में कुछ पता नहीं कर सकी ना, मैंने कहा था ना कि मैं तुम्हारे दुनिया का नहीं हूँ, इसीलिए तुम्हें इन सबसे मेरे बारे में कुछ पता नहीं चलेगा। जैसे मैं तुम्हारी दुनिया में एग्जिस्ट नहीं करता, उसी तरह तुम मेरी दुनिया में एग्जिस्ट नहीं करती। मुझे पच्चीस साल पहले बस तुम्हारी आइडेंटिटी कार्ड मिली थी, जिसमें तुम्हारी एक फोटो थी। तेउल कहती तुम कब से ये बकवास करे जा रहे हो, आखिर तुम हो कौन और तुम्हारे पास पच्चीस साल पहले मेरी आईडी कार्ड कैसे आ सकती है? कहीं तुम कोई स्पाई तो नहीं हो और किसी सीक्रेट मिशन को अंजाम देने तो नहीं आए हो, वरना तुम मेरे बारे में कैसे जानते हो? लीगोन कहता है कि क्योंकि मैं बहुत सालों से तुम्हें ही ढूंढ रहा था। जो सुनते तेउल हैरान होती है तो लीगोन बताता है थोड़ी देर पहले जो लड़का आया था जिसका नाम इस दुनिया में यंसप है, वो मेरी दुनिया में मेरा रॉयल गार्ड कैप्टन जोयोंग है। तेउल कहती है तो सच में तुम किसी पैरेलल वर्ल्ड से आए हो? लीगोन कहता है हाँ, मेरी दुनिया में मैं किंगडम ऑफ कोरिया का राजा हूँ। तुम्हारी दुनिया में नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया दो अलग अलग देश हैं, लेकिन मेरी दुनिया में एक ही कोरिया है। शायद तुम अभी भी नहीं समझी पैरेलल वर्ल्ड के बारे में, इसलिए लीगोन उसे पैरेलल वर्ल्ड के बारे में बताने लग जाता है। इसी मौके का फायदा उठाते हुए तेउल लीगोन का सलाइवा सैंपल ले लेती है, जिसे डीएनए टेस्टिंग के लिए भेजकर लीगोन को भी छोड़ देती है। लीगोन उसे एक फाइव स्टार होटल का पता देता है, कहता है कि मैं यहाँ पर रहूंगा तुम मुझसे यहाँ मिलने आ सकती हो। तेउल कहती है इस फाइव स्टार होटल में रहने के लिए तुम्हारे पास पैसे भी हैं। लीगोन कहता है अभी तो नहीं है पर आ जाएंगे। उसे कहता है कि मुझे यूनसुप ने बताया कि इस होटल के पास ही तुम्हारा घर भी है और वो यूनसुप तुम्हारे बचपन का दोस्त भी है। तेउल कहती है एक तो नकली नोट लेकर घूमते हो और बड़े आए फाइव स्टार होटल में रहने वाले। तभी लीगोन अपने कोट से एक बटन तोड़ता है और पूछता है कि क्या यहाँ आसपास कोई ज्वेलरी शॉप है, ये एक डायमंड है, इसे बेचकर मुझे यहाँ के पैसे मिल जाएंगे। तेउल को उसकी बात पर बिलीव नहीं होता, कहती है कि अगर ये डायमंड है तो मैं प्रिंसेस डायना हूँ। लेकिन ज्वेलरी शॉप आकर तेउल तो एकदम हैरान रह जाती है, क्योंकि वो सच में डायमंड था और वो बहुत ही ज्यादा महंगा था, जिससे वो तो काफी एम्बेरस होती है। तो लीगोन उससे पूछता है कि क्यों प्रिंसेस डायना, अब तो बिलीव हुआ ना। शॉप के बाहर निकल कर वो तो लीगोन के कोट पर लगी उन बटन्स को ही देखे जा रही थी। लीगोन उसे देखकर कहता है कि क्या अब भी तुम्हें बिलीव नहीं हुआ? तेउल पूछती है डायमंड तुम्हारे पास कहाँ से आए, कहीं तुमने ये चुराए तो नहीं है? लीगोन उससे कहता है कि क्या तुमने कभी किसी ऐसे चोर को देखा है जो अपने डायमंड्स बेचने के लिए साथ में एक पुलिस को लेकर जाता हो? तेउल कहती है तुम्हारा क्या भरोसा जिसके पास अपनी आईडी प्रूफ नहीं है। लीगोन बताता है कि ये डायमंड्स खास मेरी दाइमा ने मेरे कोट पे लगाई है। इस पर तेउल कहती है कि हो सकता है उन्होंने कहीं से चुराई हो। लीगोन कहता है ठीक है मैं उनसे पूछ लूंगा जब मैं घर लौटूंगा, वैसे वो चोरी करने वालों में से तो नहीं है। तभी उसकी नजर पड़ती है एक सिक्सटी थ्री स्टोरीड बिल्डिंग पर, तो वो तेउल से उस बिल्डिंग के बारे में पूछे। तेउल कहती है क्यों तुम्हारी दुनिया में ऐसी बिल्डिंग्स नहीं है क्या? लीगोन कहता है मेरी दुनिया में भी है, ऐसी बिल्डिंग्स हर एक शहर में सिक्सटी प्लस है, वैसे तुम्हारे शहर में क्या एक ही है? तेउल कहती है हाँ इस शहर में सिर्फ एक ही है, वैसे तुम अब पास के रोड से टैक्सी लेकर अपने होटल जा सकते हो। ये बोलकर वो जाने लगती है, पर लीगोन उसके सामने आकर कहता है प्लीज मत जाओ, तुम्हें ढूंढने के लिए मुझे पच्चीस साल लग गए, I wish कि ये दिन थोड़ा और लंबा होता ताकि मुझे तुम्हारे साथ और ज्यादा वक्त बिताने का मौका मिलता। लेकिन तेउल से धमकी देते हुए कहती कि सामने से हटते हो या फिर मुझे कुछ एक्शन लेने की जरूरत है। तभी तेउल को शिंजे का कॉल आता है, जिसे इन्वेस्टिगेशन में हेल्प करने के लिए बुलाता है।
इसीलिए तेउल चली जाती है। तो लीगोन उसे देखता ही रह जाता है। इधर युनसुप अपने घर पे बैठकर टीवी देख रहा था। तभी उसे लीगोन का कॉल आता है, जो उसे मिलने के लिए बुलाता है। तो लीगोन ने पुलिस स्टेशन में ही इसका नंबर ले लिया था और तभी युनसुप ने उसे इस होटल के बारे में बताया था। तो लीगोन युनसुप की बहुत सारी शॉपिंग कराता है। तो दोनों बहुत सारा ब्रांडेड सामान लेकर लीगोन के रूम में आते हैं। युनसुप पूछता है कि वैसे तुमने मुझे यहाँ क्यों बुलाया है? लीगोन कहता है, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। युनसुप कहता है, मैं किसी अनजान से बात नहीं करता। तभी लीगोन कह देता है कि तुम्हारे हाथ में जितना भी सामान है वो सब तुम्हारा। जो सुन युनसुप भाग कर आता है और कहता है, बताओ क्या पूछना है? लीगोन कहता है कि क्या तुम्हारे पास तुम्हारे बचपन की कोई फ़ोटो है? युनसुप उसे अपनी बचपन की तस्वीर दिखाता है। बचपन में भी युनसुप किंगडम ऑफ़ कोरिया के जोयोंग की तरह ही दिखता था, जिससे लीगोन कंफर्म हो जाता है कि ये सच में उसका हमशक्ल ही है और ये एक पैरेलल वर्ल्ड ही है, जहाँ इस दुनिया में किंगडम ऑफ़ कोरिया के सारे लोगों के लुक अलाइक्स यानी कि हमशक्ल्स मौजूद है। तभी युनसुप के फ़ोन पर तेउल धमकी भरे मैसेजेस करने लगती है, जिन्हें देखकर युनसुप तो डर जाता है, क्योंकि युनसुप के कहने पर ही लीगोन ने अपने घोड़े मैक्सिमस को तेउल के घर के सामने के यार्ड में रखा था और उसके लिए एक नोट लिखकर छोड़ा था कि युनसुप ने मुझे तुम्हारे घर के इतने बड़े यार्ड के बारे में बताया, इसीलिए मेरे मैक्सिमस का कुछ दिन तक ध्यान रखना। इसे देखकर तेउल को तो बहुत गुस्सा आता है। तेउल की फ्रेंड नारी कहती है कि ये कोई आम घोड़ा तो नहीं लगता, ज़रूर इसका ओनर बहुत रिच होगा। तो तेउल गुस्से में चली जाती है लीगोन के होटल। अब तेउल को लीगोन का नाम पता नहीं था, इसीलिए वो होटल स्टाफ से लीगोन का बॉडी स्ट्रक्चर बताने लग जाती है और उसका रूम नंबर पूछती है। होटल स्टाफ रूम नंबर नहीं बताती तो तेउल एक पेपर में लिखती है, दस मिनट में मुझसे मिलने आओ वरना तुम्हारे घोड़े को मैं बेच दूँगी। तो तेउल इस पेपर को लीगोन तक पहुँचाने के लिए कहती है, जो मिलते ही लीगोन जल्दी से नीचे आ जाता है। तो तेउल उससे पूछती है कि उस घोड़े को तुमने मेरे घर पे क्यों छोड़ा? लीगोन कहता है कि अगर तुम्हें कोई प्रॉब्लम ना हो तो क्या तुम मेरे मैक्सिमस को तुम्हारे घर पे थोड़ी सी जगह दे सकते हो? तेउल कहती है मुझे प्रॉब्लम है। लीगोन कहता है कि तुम्हें कुछ नहीं करना है, मैं उसे खाना खिला दूँगा और उसे नहला भी दूँगा, बस कुछ टाइम की बात है, फिर मुझे अपने दुनिया में भी तो जाना है। तेउल पूछती फिर कब जा रहे हो? लीगोन कहता है कि अभी तक डिसाइड नहीं किया, पर अभी कुछ दिन बाद जाऊँगा क्योंकि मुझे तुम्हारे साथ यहाँ अच्छा लग रहा है। तो तेउल अपने बालों को बांधते हुए कहती है कि मैं सिर्फ़ तुम्हारा डीएनए रिज़ल्ट आने तक घोड़े को मेरे घर के बाहर रहने दूँगी। इतने में लीगोन कहता है कि अपने बालों को टाई मत करो, तुम खुले बालों में ज़्यादा अच्छी लगती हो। तेउल कहती ज़्यादा होशियार बनने की कोशिश मत करो, वो एक बेचारा जानवर है बस इसीलिए, और चालीस घंटे तक तुम्हारे घोड़े को मेरे घर के बाहर रहने दूँगी, तुम्हारा डीएनए रिज़ल्ट आते ही उसे ले जाना। ये बोलकर वो चली जाती है। अगले दिन तेउल जब अपना इन्वेस्टिगेशन कर रही थी तब लीगोन तो उसे बार बार कॉल करके उससे मिलने के लिए बुला रहा था, कभी कुछ खाने के लिए तो कभी इस दुनिया के बारे में कुछ पूछने के लिए। इसी तरह लीगोन इस दुनिया में घूमने लग जाता है और तेउल को बार बार कॉल करके यहाँ की चीजों के बारे में पूछने लगता है, इससे तेउल तो उससे परेशानी हो जाती है। वही हम लीरिम को देखते हैं जो कि इस रिपब्लिक ऑफ़ कोरिया में ही शहर से काफी दूर एक पहाड़ी के ऊपर रह रहा था, जहाँ उसने इस दुनिया में भी बहुत सारे चेले चमचे बना लिए थे। पर लीरिम ने इस दुनिया के लीगोन के हमशक्ल की मॉम को ज़िंदा रखा था टाइम आने पर उसे यूज़ करने के लिए। इधर तेउल अपनी ड्यूटी खत्म करने के बाद घर आती है, जहाँ घोड़े को खिलाने के लिए वो गाजर लेकर आई थी, लेकिन मैक्सिमस तो उसके हाथ से गाजर नहीं खाता, उल्टा तेउल तो उसे डर जाती है, इसीलिए वो तुरंत लीगोन को कॉल करती है जो अभी लाइब्रेरी में पढ़ रहा था। तो तेउल उससे बात करने चली जाती है। उसके साथ वहाँ पर योनसुप भी होता है जो तेउल को बताता है कि पता नहीं इससे क्या हुआ, कल से ये बस किताब पढ़े ही जा रहा है। लीगोन असल में इस दुनिया के कोरिया के हिस्ट्री के बारे में पढ़ रहा था। तभी तेउल उसके सामने आकर बैठ जाती है, जिससे उनके आसपास के सारी लड़कियाँ तो गॉसिप करने लग जाती है कि कहीं ये लड़की लीगोन की गर्लफ्रेंड तो नहीं है, क्योंकि लीगोन को देखने के लिए ये सारी लड़कियाँ यहाँ पर आई हुई थी। आसपास का माहौल देखकर तेउल उससे बात करने के लिए यहाँ से रेस्टोरेंट लेकर जाती है, जहाँ तेउल तो आराम से चिकन खाने लग जाती है, पर लीगोन नहीं खाता, क्योंकि वो हमेशा से ही खाना किसी दूसरे के टेस्ट करने के बाद ही खाता है। तेउल के पूछने पर वो कहता है कि अगर इसमें जहर हुआ तो फिर मैं तो इस दुनिया में मर जाऊंगा, इसीलिए अब जो मैं कहने जा रहा हूँ ये मेरे आखिरी वर्ड्स हो सकते हैं। तेउल कहती कहो क्या कहना है। तो लीगोन कहता है थैंक यू फॉर एवरीथिंग, और खास करके तुम इस दुनिया में हो इसके लिए। ये बोलकर लीगोन खाना खाने लग जाता है जो उसे बहुत टेस्टी लगता है। जिसके बाद तेउल उससे पूछती कि तुम लाइब्रेरी में क्या कर रहे थे। लीगोन कहता है कि मैं तुम्हारी दुनिया की कोरिया की हिस्ट्री के बारे में पढ़ रहा था जो कि मेरी दुनिया से काफी अलग है। देन वो उसे अपने कोरिया साम्राज्य की कहानी बताने लग जाता है, लेकिन तेउल इसे उसकी मनगढ़ंत कहानी मान लेती है, कहती है कि शायद तुम कोई नोवेल राइटर हो, वैसे तुम्हारी ये कहानी अच्छी है। तो लीगोन उसे कहता है कि तुम्हें एक बार भी मेरी बातों पर बिलीव क्यों नहीं होता। तेउल कहती क्योंकि तुम्हारी बातों का कोई सेंस नहीं बनता, ये जो तुम पैरेलल वर्ल्ड की बकवास करते हो वो सब बस कहानी में ही अच्छा लगता है, इसीलिए ज्यादा बकवास मत करो, चुपचाप खाना खाओ और अपना डीएनए रिजल्ट आने तक का वेट करो। लीगोन कहता है कि अगर तुम्हें मेरी बातों पर भरोसा नहीं है तो फिर तुम मेरी हेल्प क्यों कर रही हो। तेउल कहती है क्योंकि मैं एक अच्छी पुलिस ऑफिसर हूँ और मेरा काम ही है सिटीजन्स की मदद करना। लीगोन पूछता है क्या और कोई रीजन है जिस वजह से मैं तुम्हारी दुनिया में रुकूं। इस पर तेउल तो कुछ नहीं कहती। सीन कट होता है। इधर किंगडम ऑफ कोरिया में जोयोंग लीगोन को ढूंढने की हर मुमकिन कोशिश करता है। इसके बाद हम एक रिपोर्टर सनी को देखते हैं जो कि पैरेलल वर्ल्ड में तेउल की फ्रेंड नारी की हमशक्ल थी। यहाँ वो एक प्रेस में काम करती थी। तभी उसे रॉयल पब्लिक अफेयर्स ऑफिस से कॉल आता है, इसमें उसे इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है। तभी उसके पास यहाँ पर जोयोंग पहुंच जाता है जो उसका कैमरा दिखाने के लिए कहता है, क्योंकि उस दिन रोइंग कॉम्पिटिशन में फोटोज और वीडियोज निकाल रही थी। उसके कैमरा से उस रैबिट हुडी लड़की लूना के बारे में कुछ पता चल सकता है, इसीलिए वो अपना ईमेल एड्रेस देकर जाता है और उस दिन रोइंग कॉम्पिटिशन का सारा फोटोज और वीडियोज ईमेल पे भेजने के लिए कहता है। जोयोंग से मिलकर ही सनी तो बहुत ज्यादा खुश हो जाती है क्योंकि वो जोयोंग की बहुत बड़ी फैन थी। इधर लीगोन अपने रूम में आकर देखता है कि उसके कोट के सारे डायमंड्स चोरी हो चुके थे, तो वो तेउल के घर पे चला आता है, जहाँ मैक्सिमस को खाना वाना खिलाने के बाद वो देखता है कि उसके पास बस कुछ ही पैसे बाकी है, जिससे वो नारी की कॉफी शॉप में जाकर कॉफी पी लेता है और तेउल के बाहर आने का वेट कर रहा था। लेकिन तभी यहाँ पर शिंजे तेउल को डिनर के लिए बुलाने आता है। तभी वो लीगोन को देखकर पहचान जाता है तेउल ने कुछ दिन पहले इसे ही अरेस्ट किया था। तो वो उससे पूछताछ करने आ जाता है कि तू यहाँ पर क्या कर रहा है, लेकिन लीगोन तो उससे अपने राजा वाले एटीट्यूड के साथ बात करता है और बात बात पर उससे कहने लगता है कि अगर तू मेरी दुनिया में होता तो तुम्हारा सर कलम कर दिया जाता है मुझसे ऐसे बात करने के लिए। तो शिंजे भी उसकी फोटो खींच लेता है और वार्निंग देता है कि दोबारा अगर आसपास भी दिखाई दिया तो तुझे जेल में डाल दूंगा। ये बोलकर वो तेउल को कॉल करके पास के रेस्टोरेंट में आने के लिए कहता है। तेउल अपना कुछ काम खत्म करने के बाद नीचे आती है और उससे पूछती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। लीगोन कहता है मैं तुम्हारा वेट कर रहा था, चलो मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ। लेकिन तेउल कहकर चली जाती है कि कोई जरूरत नहीं है। लेकिन रास्ते में जाते हुए उसे लीगोन का ही ख्याल आ रहा था, इसीलिए वो शिंजे को मैसेज कर देती है तुम और ये सब खाना शुरू कर दो, मैं घर पे ही डिनर करूंगी। ये बोलकर वो वापस लीगोन के पास चली आती है और उससे पूछती है कि तुम अब भी यहाँ पर क्यों खड़े हो। लीगोन उससे कहता है कि तुम्हें मुझे इस तरह से ट्रीट नहीं करना चाहिए, मुझे बहुत बुरा लगता है। तेउल पूछती क्यों, क्या हो गया। लीगोन कहता है कि मैं इस दुनिया में सिर्फ तुम्हें ही जानता हूँ, इसीलिए तुम्हें मुझे ऐसे छोड़कर नहीं जाना चाहिए। तेउल कहती है ओ हेलो मिस्टर, मैं तुम्हें नहीं जानती, अब तुम्हारा बहुत हो गया, चुपचाप से सच बताओ तुम हो कौन और मुझे कैसे जानते हो। लीगोन कहता है कि मैंने बताया था ना, पच्चीस साल पहले मुझे तुम्हारा आईडी कार्ड मिला था, एक आदमी के पास से मुझे वो मिला था, तब से मैं उस आदमी को और तुम्हें ढूंढ रहा हूँ। तेउल पूछती है अच्छा तो वो आदमी कौन था। लीगोन कहता है मुझे उसका चेहरा नहीं दिखा था, उस आईडी कार्ड में तुम्हारा डेट ऑफ बर्थ और आईडी कार्ड इश्यूइंग डेट भी लिखा हुआ था ग्यारह नवंबर दो हजार उन्नीस का।
तेउल कहती मेरे पास मेरा आईडी कार्ड है और 11 नवंबर 2019 अभी तक नहीं आया है, इसीलिए अपनी बकवास बंद करो और घर चले जाओ। तुम्हारी कोई फैमिली नहीं है क्या? क्या उन्हें तुम्हारी चिंता नहीं हो रही होगी? लिगोन कहता है कि इस दुनिया में मेरी कोई फैमिली तो नहीं है और मैं अभी तक सिंगल हूँ। तेउल कहती है तुम सिंगल हो ये जानकर मैं क्या करूँ? लिगोन कहता है मैंने अभी अभी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसीज़न लिया है, मैं तुम्हें वो पोजीशन देना चाहता हूँ जिससे तुम मेरे बारे में सब कुछ जान सकती हो। तेउल कहती है अच्छा तो बताओ कौन सी पोजीशन है? लिगोन कहता है लेफ्टिनेंट जोंग तेउल, मैं आपको मेरी वाइफ यानी कोरिया साम्राज्य की महारानी के रूप में एक्सेप्ट करता हूँ। जो सुन तेउल शॉक्ड होती है। लिगोन कहता है तुम मेरी यहाँ रुकने का अब से रीजन बन चुकी हो। जो सुन तेउल उसे शॉकिंगली देखने लगती है, कहती अब तुमने मुझे रानी बना दिया, क्यों मैं तुम्हें इन दो दिनों में इतना ज़्यादा पसंद आ गई या अब भी तुम वो नॉनसेंस बातें कर रहे हो? लिगोन कहता है कि मैं सीरियस हूँ, मैंने अपने दिल की बात पूरे सिंसियरिटी के साथ तुम्हें बताई। लेकिन तेउल तब उसकी बातें सुन इरिटेट ही हो जाती है। तो उसे कहती है कि ठीक है फिर चलो दिखाओ मैं कौन से देश की रानी हूँ, देखती हूँ आज तुम्हारी वो दूसरी दुनिया कहाँ पर है। तो दोनों इस दुनिया के बैम्बू फॉरेस्ट चले जाते हैं, पर गोवन के हाथ में जादुई बांसुरी का टुकड़ा ना होने की वजह से दूसरी दुनिया में जाने का दरवाज़ा नहीं खुलता, इसीलिए तेउल तो उसे बहुत कुछ सुनाती है। लीगोन समझ जाता है कि बांसुरी का टुकड़ा नहीं लाने की वजह से ही उसकी दुनिया में जाने का पोर्टल नहीं खुला। लीगोन उसे सारा मैटर समझाने की कोशिश करता है, लेकिन तेउल तो उसकी और कोई बकवास नहीं सुनना चाहती थी, इसीलिए वो जाने लगती है क्योंकि यहाँ पर बहुत ठंडी भी थी। तो लीगोन उसे अपना कोट पहना देता है और पूछता है कि तुम्हारे उस डिटेक्टिव दोस्त का नाम क्या है। तेउल कहती कि तुम्हें जब खुद का नाम नहीं पता तो दूसरों का नाम जानकर क्या करोगे। लीगोन कहता है कि मैंने कब कहा कि मुझे अपना नाम नहीं पता, बस मेरे नाम से मुझे और कोई नहीं बुला सकता। अब फिर से उसकी बकवास सुनकर तेउल तो आगे चली जाती है। इधर हम शिंजे को देखते हैं जो कि तेउल के घर के बाहर उसका वेट कर रहा था। तो हमें यहाँ पर पता चलता है कि शिंजे तेउल को अपने हाई स्कूल टाइम से ही लाइक करता है, पर यह भी उन्हीं लड़कों की कैटेगरी में आता है जो दोस्ती निभाने के चक्कर में सही टाइम पर अपनी फीलिंग्स नहीं बता पाते और उस लड़की के लाइफ में सेकेंड लीड बनकर रह जाते हैं, इसे फ्रेंड जोन भी कहा जाता है। इधर किंगडम ऑफ़ कोरिया में सनी को रॉयल पैलेस में जॉब मिल जाती है एक रिपोर्टर की, जहां उसका काम था लिगोन के बारे में लिखे हुए सारे आर्टिकल्स को चेक करना, अगर कभी कुछ नेगेटिव छपा तो उन सारी सिचुएशंस को हैंडल करना। तो काफी दिनों से राजा की कोई खबर नहीं थी, इसीलिए कुछ गॉसिप शुरू हो जाते हैं कि राजा लीगोन अपने पैलेस में नहीं है। तो इस मैटर को कवर अप करने के लिए सनी को एक काफी अच्छा आइडिया आता है। वो जोयोंग से उसका मोबाइल मांगती है। उसके फोन में लिगोन के साथ जोयोंग की एक फोटो होती है जिसमें दोनों नेवी यूनिफॉर्म्स में थे। तो उस फोटो को वो जोयोंग के अकाउंट से पब्लिश कर देती है, जिससे ये गॉसिप भी शांत हो जाती है और पब्लिक को बिलीव हो जाता है कि उनका राजा लिगोन अभी नेवी ऑफिसर्स के साथ है। तो दायमा जोयोंग को बुलाती है और उसे तेउल की आईडी कार्ड देते हुए कहती है कि इस लड़की के बारे में सब कुछ पता करो। तो जोयोंग उन्हें बताता है कि राजा साहब ने मुझे पहले इस लड़की के बारे में बताया था, पर मुझे इस लड़की के बारे में कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं मिली। तो दायमा बताती है कि पच्चीस साल पहले उस इंसिडेंट के बाद से ही लिगोन अपने सेवियर को ढूंढ रहा है, इसके पास से उसे इस लड़की की आईडी कार्ड मिली थी। पता नहीं वो अब इसे ढूँढने के लिए कहाँ गए होंगे। इधर रिपब्लिक ऑफ़ कोरिया में तेउल को पता चलता है कि लिगोन का डीएनए किसी भी मिसिंग चाइल्ड के डीएनए से मैच नहीं करता, यानी कि लिगोन के बारे में अब कुछ भी पता नहीं चल सकता। जिससे तेउल तो हैरान रह जाती है कि बिना किसी आइडेंटिटी कार्ड के लिगोन साउथ कोरिया में कैसे रह रहा है। तो वो लिगोन से मिलने जाती है, जहाँ थोड़ी ड्रिंक करने के बाद उससे पूछती है कि सच बताओ कि तुम हो कौन और क्या तुम सच में किसी दूसरी दुनिया से आए हो। लिगोन कहता है कि मैं तुम्हें कितनी ही बार बता चुका हूँ कि मैं किंगडम ऑफ़ कोरिया से आया हूँ, वो तो तुम्हें मुझ पे बिलीव नहीं हुआ। तेउल कहती है एक नॉर्मल इंसान कैसे मान सकता है कि तुम किसी दूसरी दुनिया से आए हो और वहाँ के देश के राजा हो और तुम उस बैम्बू फॉरेस्ट के किसी जादुई दरवाजे से इस दुनिया में आए हो, लेकिन वहाँ तो कोई दरवाज़ा था ही नहीं, तो दूसरी दुनिया में जाने का दरवाज़ा कौन खोल सकता है? लिगोन कहता है, पता नहीं, पर मेरे अलावा कोई और भी है जो उस जादुई दरवाजे को यूज़ कर सकता है, ऐसा मुझे लगता है। तो तेउल से उसकी दुनिया के बारे में और सारी बातें पूछने लग जाती है। तो लिगोन उसे अपनी दुनिया की कोरियन साम्राज्य की हिस्ट्री बताने लग जाता है, जिससे तेउल फिर से किसी नोवेल की कहानी समझ लेती है और कहती है कि अच्छी कहानी बना लेते हो तुम। लिगोन कहता है कि क्या तुम्हें इतना सब कुछ करने के बाद भी बिलीव नहीं हुआ? मेरे बारे में तुम्हें इस दुनिया में कुछ भी इन्फॉर्मेशन नहीं मिली, ना फिंगरप्रिंट से ना डीएनए से, तो क्या अभी तुम्हें यकीन नहीं है? लेकिन तेउल को अभी उसकी बात पर बिलीव नहीं था। तो दोनों यहाँ से चले जाते हैं। लिगोन अपने घोड़े को देखने के लिए तेउल के घर तक जाता है। इधर किंगडम ऑफ़ कोरिया में जोयोंग लिगोन के गायब होने से पहले ही उसकी बातों के बारे में याद करने लगता है, जहाँ एक बार लिगोन ने उसे कहा था कि उसे 25 साल पहले लिरिम के मौत की ऑटोप्सी रिपोर्ट पर डाउट है, क्योंकि उसमें लिखे हुए डिटेल्स में कुछ गड़बड़ थी, जिससे लिगोन को काफ़ी टाइम से ही शक था कि 25 साल पहले लिरिम की जो डेड बॉडी मिली थी वो असली गद्दार लिरिम नहीं था। ये सब याद करके जोयोंग समझने की कोशिश करता है कि लिगोन कहाँ जा सकता है। वहीं द रिपब्लिक ऑफ़ कोरिया में रात को बारिश और बिजली कड़कने लगती है, तभी लिगोन के पीठ में काफ़ी ज़्यादा पेन होने लगती है। अब ऐसा क्यों होता है ये हमें कहानी में आगे पता चलेगा। अगले दिन इधर तेउल की कार रास्ते में खराब हो जाती है तो अपने घर पे डैड को कॉल लगाती है, लेकिन कॉल लिगोन पिक करता है क्योंकि वो अपने घोड़े को देखने के लिए वहाँ पर गया हुआ था। तेउल उसे अपने कार खराब होने के बारे में बताती है तो लिगोन उसे थोड़ा सा वेट करने के लिए कहता है और बताता है कि वो अभी वहाँ पर आ रहा है। थोड़ी देर में लिगोन यहाँ पर पहुँच जाता है, पर तेउल की ओर जाते हुए अचानक से सब कुछ रुक जाता है। लिगोन अपने आसपास देखता है कि सब कुछ एकदम थम सा गया है, सिर्फ़ वो खुद अभी मूव कर सकता है, इसीलिए वो तेउल के करीब जाकर उसे देखने लगता है, पर थोड़ी ही देर में सब कुछ नॉर्मल हो जाता है। तेउल तो अचानक से उसे अपने इतने पास देखकर डर जाती है। लिगोन उसे कहता है कि क्या तुमने फील किया कि अभी यहाँ सब कुछ रुक गया था, इवन टाइम भी रुक गई थी। तेउल को उसकी ये बातें एक और बकवास लगती है, इसीलिए उसे कहती है कि तुम थोड़ी देर यहाँ पर रुको, मैंने मैकेनिक को बुला लिया, वो कार ठीक कर देगा, इसीलिए मेरी कार का ध्यान रखना, अभी मुझे एक इमरजेंसी इन्वेस्टिगेशन के लिए जाना है। ये बोलकर वो चली जाती है। कुछ देर पहले टाइम रुक गया था क्योंकि लीरिम ने दूसरी दुनिया का दरवाज़ा खोला था और वो किंगडम ऑफ़ कोरिया में गया था, जहाँ पर वो एक बुक स्टोर में गया था, जहाँ का ओनर लीरिम के लिए ही काम करता है, जो लीरिम को खबर देता है कि राजा लीगॉन पैलेस में नहीं है, जिससे हमें समझ आता है कि पैलेस में भी लीरिम का कोई स्पाई है, जिससे उसे लीगॉन के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन पता चलती है। इधर लीगॉन भी समझ चुका था कि कोई और भी है जो दूसरी दुनिया में ट्रैवल कर सकता है और उसी के पास इस बांसुरी का दूसरा हिस्सा है, जिससे लीगॉन समझ जाता है कि लीरिम ज़िंदा है क्योंकि उसके पास ही बांसुरी का दूसरा हिस्सा था। देन इधर हम लीरिम को देखते हैं जो कि अपनी एक आर्मी तैयार कर रहा था लीगॉन से फाइट करने के लिए, ताकि वो लीगॉन के पास से बांसुरी का दूसरा हिस्सा भी हासिल कर सके। इधर तेउल की टीम को एक इन्वेस्टिगेशन करने के लिए भेजा जाता है, जहाँ कुछ गुंडों के साथ इनका पंगा हो जाता है, लेकिन तभी वहाँ पर गोअन पहुँच जाता है और वो अकेले ही सबकी धुलाई कर देता है। तेउल उससे पूछती कि तुम यहाँ कैसे आए? लीगोन उसे बताता है कि मैं पुलिस स्टेशन गया था तुम्हारी गाड़ी लौटाने, वहाँ से मुझे पता चला कि तुम लोग इधर हो, इसीलिए मैं यहाँ पर आया और शुक्र मनाओ कि मैं यहाँ पर आया, वरना तुम दोनों की आज बैंड बजने वाली थी। तो तीनों यहाँ से लंच करने के लिए जाते हैं, जहाँ से शिंजे को कुछ काम से जाना पड़ता है। तो लिगोन तेउल से कहता है कि क्या तुम आज बहुत बिज़ी हो? तेउल कहती हाँ बहुत सारा काम है, लेकिन क्यों पूछ रहे हो? लिगोन कहता है कि मैं आज अपनी दुनिया वापस जाने वाला हूँ, इसीलिए सोचा था कि तुम्हारे साथ थोड़ा और टाइम बिता सकूँ। तेउल कहती है तो अच्छा अब तुम्हें अपना घर भी याद आ गया। लिगोन कहता है कि मैं अपना घर भूला नहीं था, बस मैं जाना नहीं चाहता था। तेउल कहती तुमने कहा था कि तुम्हारा घर किसी पैरेलल वर्ल्ड में है, लेकिन तुम अभी ऐसे बोल रहे हो मानो तुम्हारा घर पास के शहर में हो। लिगोन कहता है मैं बस जाने से पहले तुम्हें गुड बाय कहना चाहता था। तो तेउल कहती है ठीक है फिर गुड बाय कहकर वो चली जाती है। तो लिगोन उसे जाते हुए देखने लगता है।
तेउल शाम को घर लौटती है तो उसे लीगोन का घोड़ा दिखाई नहीं देता। वहीं हम लीगोन को देखते हैं जो कि बैम्बू फॉरेस्ट में पहुंच गया था, जहां इस बार उसके पास बांसुरी होने की वजह से दूसरी दुनिया का दरवाजा खुल जाता है और लीगोन अपनी दुनिया में चला जाता है। और दूसरी दुनिया का दरवाजा खुलने की वजह से इस दुनिया में टाइम रुक जाता है, जिसे लीरिम फील करता है, जिससे लीरिम को समझने में देर नहीं होती कि जो दूसरी दुनिया ट्रैवल कर रहा है वो लीगोन है और वो अपनी दुनिया में लौट चुका है। इधर किंगडम ऑफ कोरिया में जोयोंग को खबर मिलती है कि राजा साहब को बैम्बू फॉरेस्ट के पास देखा गया है, तो जोयोंग लीगोन को लाने के लिए चला जाता है। पर इधर प्राइम मिनिस्टर कू अचानक से पैलेस में चली आती है, क्योंकि इसे भी अपने खबरी से पता चल गया था कि लीगोन पैलेस में नहीं है। अब अचानक उसके आने की न्यूज सुनकर दाइमा तो पैनिक करने लग जाती है, तो वो गार्ड से जितना हो सके उतना लेट करने के लिए कहती है और उसकी काफी देर तक चेकिंग कराती है। पर कुछ देर बाद ही वो अंदर चली आती है, पर दाइमा उसे रोकने लग जाती कि तुम ऐसे बिना परमिशन के राजा साहब के ऑफिस में नहीं जा सकती। पर प्राइम मिनिस्टर तो उन्हें साइड हटाकर अंदर चली जाती है, लेकिन तब तक लीगोन अपने ऑफिस में पहुंच चुका था, इसीलिए पहले तो उसका रिपोर्ट चेक करता है, बताता है कि दोबारा ऐसे बिना बताए पैलेस में मत आना। तो उसके जाने के बाद दाइमा तो लीगोन पर काफी गुस्सा करती है बिना बताए ऐसे चले जाने के लिए। तो लीगोन उन्हें शांत कराता है और उसके कोट से डायमंड्स को गायब देखकर दाइमा तो और ज्यादा भड़कने लगती है। तो लीगोन उन्हें समझा बुझा कर रेस्ट करने के लिए भेज देता है। इधर तेउल को लीगोन एक दो दिन से दिखाई नहीं देता, तो वो सोच में होते कि क्या वो सच में अपनी दुनिया चला गया। इधर लीगोन अपने सारे ड्यूटीज को पूरा करता है, उसके बाद अपने अंकल प्रिंस बोयोंग से मिलने जाता है, जिन्हें वो पच्चीस साल पहले किए हुए लीरिम की डेड बॉडी का ऑटोप्सी रिपोर्ट देता है। कहता है कि I hope आप मुझे इसका सच बताएंगे। ये बोलकर वो चला जाता है। देन वो यहाँ से लाइब्रेरी में जाता है, जहाँ पर तो उसे तेउल की ही याद आ रही थी। वहीं तो दूसरी दुनिया में तेउल भी लाइब्रेरी में ही बैठी होती है और वो भी अपने सामने लीगोन को ही इमेजिन कर रही थी, क्योंकि अभी काफी दिन बीत चुके थे और इतने दिनों में एक बार भी लीगोन उसे नहीं दिखा था। जिसके बाद हमें शिंजे को दिखाया जाता है, जिसकी मॉम गैम्बलिंग एडिक्टेड थी, जिससे शिंजे को बहुत बुरा लगता था। तो शिंजे की मॉम बहुत सारा पैसा जुए में जीत कर लाई थी और उनके रोज रोज के गैम्बलिंग के चक्कर की वजह से शिंजे का काफी नाम खराब हुआ था। इसीलिए वो अपनी मॉम के साथ उस गैम्बलिंग अड्डे में चला जाता है और वहाँ सभी को अरेस्ट कर लेता है। क्लब का ओनर शिंजे से कहता है कि तुम्हारी मॉम भी यहाँ की रेगुलर कस्टमर है, तब तो उनको भी अरेस्ट करना चाहिए। तो शिंजे अपनी मॉम को सुधारने के लिए उन्हें भी अरेस्ट करने का ऑर्डर दे देता है, जिससे वो खुद भी दुखी होता है। इधर तेउल लाइब्रेरी से बाहर आती है, तभी एक बच्चा साइकिल से उससे टकराता है, जिससे तेउल का आईडी कार्ड मैन होल में गिर जाता है। तो ये बच्चा उसे सॉरी कहता है, तेउल भी उसे कहती है कि कोई बात नहीं, लेकिन ये बच्चा काफी मिस्टीरियस है। ये बच्चा भी दोनों दुनिया में एग्जिस्ट करता है। किंगडम ऑफ कोरिया में ये बच्चा एक बुक स्टोर के बाहर बैठकर योयो से खेलता रहता है और वो वही बुक स्टोर था जहाँ लीरिम को पैलेस की खबर मिलती थी, जो पैलेस में काम करने वाली एक लेडी एक किताब के अंदर खबर देकर जाती थी और वो लेडी शिंजे की मॉम की हमशक्ल थी, जिसको इस मिस्टीरियस बच्चे ने भी देखा था। इधर तेउल को पता चलता है कि उसने लीगोन के पास से जो नोट्स सीज किए थे वो एकदम सेम टू सेम उनके यहाँ के नोट्स की तरह ही बना है, जिस तरह से असली बैंक नोट्स प्रिंट करती है। इसीलिए तेउल लीगोन के बारे में पता लगाने लगती है। वो कुछ दिन पहले का सीसीटीवी वगैरह चेक करती है, जिस दिन लीगोन ने उसे गुड बाय कहा था। सीसीटीवी में उसे पता चलता है कि वो अपने घोड़े पर बैम्बू फॉरेस्ट की ओर गया था, पर उसके बाद वो उस तरफ से दोबारा नहीं लौटा, जिससे तेउल हैरान होती है। तो वो चेक करने के लिए बैम्बू फॉरेस्ट की ओर चली जाती है और अपने आप से कहती है कि क्या वो सच में चला गया। इधर लीगोन भी तेउल को काफी मिस कर रहा था, पर जोयोंग ने लीगोन के आसपास इतनी सिक्योरिटी टाइट कर रखी थी, लीगोन तो पैलेस से बाहर जाने के बारे में सोच भी नहीं सकता था। तभी उसे जोयोंग कुछ पूछने आता है, लेकिन अचानक टाइम रुक जाता है। कुछ देर बाद सब कुछ नॉर्मल होता है। तो लीगोन जोयोंग से कहता है कि तुमने फील किया अभी कुछ देर के लिए टाइम रुक गया था और ये मेरे साथ दूसरी बार हुआ है। जोयोंग उसकी बात पर ध्यान नहीं देता पूछता है कि आप कहाँ गए थे। लीगोन उसे बताता है कि मैं एक पैरेलल वर्ल्ड में गया था जहाँ तुम्हारा भी हमशक्ल है और उसका नाम योनसोप है और लेफ्टिनेंट जोंग तेउल भी उस दुनिया में है। लेकिन जोयोंग तो उसकी बात पर बिलीव ही नहीं करता और कहता है कि आपको डॉक्टर को दिखाने की ज़रूरत है, मैं भी दायमा को बता कर आता हूँ। ये बोलकर वो चला जाता है। तो लीगोन उसे रोकने के लिए उसके पीछे जाता है कहता है कि दायमा को मत बताना। इधर तेउल अपना नया आईडी कार्ड अप्लाई करने के लिए फ़ोटो खिंचाने आती है और हेड ऑफ़िस में अपना नया आईडी कार्ड अप्लाई कर देती है। इसके बाद फिर से कुछ दिन बीत जाते हैं। तेउल को काफ़ी बार लीगोन का ख्याल आता है। इधर किंगडम ऑफ़ कोरिया में बारिश और थंडरिंग हो रही थी, जिस वजह से लीगोन के कंधे पर बहुत ज़्यादा दर्द होने लगता है और कुछ अजीब से निशान ग्लो करने लगते हैं, जिन्हें जोयोंग देखकर हैरान होता है। तो वो रॉयल डॉक्टर को बुलाने के लिए चला जाता है, पर तभी लीगोन अपनी छड़ी और जैकेट पहनकर निकल जाता है। इधर तेउल को उसका नया आईडी कार्ड मिलता है, जिसकी इशूइंग डेट थी ग्यारह नवंबर 2019। ये देखकर तेउल तो हैरान होती है, क्योंकि लीगोन ने भी तो उसे यही कहा था कि उसके पास तेउल की आईडी है जो उसे पच्चीस साल पहले मिली थी और उसकी इशूइंग डेट थी ग्यारह नवंबर 2019 की। इसीलिए तेउल काफ़ी शॉक्ड होती है। तभी उसे कॉल आता है लीगोन का, जो उसे मिलने के लिए घर पे बुलाता है। तो तेउल जल्दी से उसके घर चली आती है, जहाँ लीगोन को इतने दिन बाद देखकर हैरान थी। उससे पूछती कि तुम कहाँ गए थे? लीगोन कहता है, मैंने बताया था ना कि मैं अपनी दुनिया जा रहा हूँ। तेउल पूछती क्या सच में कोई दूसरी दुनिया है? लीगोन कहता है हाँ मैंने कितनी बार तो तुम्हें बताया है। तेउल पूछती तुमने मेरे आईडी कार्ड के बारे में कुछ कहा था, तो बताओ उसमें मैंने किस कलर का जैकेट पहना है और मेरे बाल कैसे थे? लीगोन कहता है, तुमने नेवी कलर का जैकेट पहना था और तुम्हारे बाल बंधे हुए थे। जो सुन तेउल शॉक्ड होती है और पूछती कि ये कैसे हो सकता है, तुम्हें कैसे पता? लीगोन कहता है कि अगर तुम देखना चाहती हो तो फिर चलो मेरी दुनिया, शायद तब जाकर तुम्हें मेरी बातों पर बिलीव हो जाए। तेउल कहती चलो फिर, अगर इस बार झूठ कहा ना तो बहुत बुरा होगा। तो दोनों घोड़े पर बैठकर बैम्बो फॉरेस्ट पहुँच जाते हैं। लीगोन कहता है कि अभी जो होगा उसे देखकर घबराना मत। तभी सामने दो बड़े बड़े पिलर्स खड़े हो जाते हैं और दूसरी दुनिया का दरवाज़ा खुल जाता है, जिसे पार करके दोनों किंगडम ऑफ़ कोरिया में पहुँच जाते हैं। तभी यहाँ पर लीगोन को ढूंढते हुए जोयोंग और उसके साथ ही रॉयल गार्ड्स भी आ जाते हैं, जो अपने राजा साहब के साथ किसी लड़की को देखकर हैरान थे। वहीं तेउल भी जोयोंग को देखकर एकदम शॉक्ड रह गई थी। तभी वो लीगोन को शॉकिंगली पूछती है कि ये तो युनसुप है। लीगोन कहता है, मैंने कहा था ना। तो तेउल लीगोन की ओर शॉकिंगली देखती है। तो लीगोन कहता है कि मैं किंगडम ऑफ़ कोरिया का राजा हूँ और मेरा नाम जिससे मुझे कोई भी यहाँ नहीं बुला सकता वो है लीगोन। तो जोयोंग दायमा को इस बारे में बताता है कि राजा साहब अपने साथ एक लड़की को लेकर आए हैं। तो दायमा जोयोंग से लीगोन को समंदर के रास्ते से महल में लाने के लिए कहती है और ये बात बाहर ना निकले इस बात का ख्याल रखने के लिए कहती है। इधर जोयोंग महल के रास्ते तक के सारे सीसीटीवी फुटेज को मिटा देने के लिए कहता है। तेउल तो अभी भी शौक में होती है। तो लीगोन समंदर के रास्ते की ओर निकल जाता है, जिसके साथ जोयोंग भी अपने एक गार्ड को लेकर जाता है। तेउल याद करती है जब उन्होंने जादुई दरवाज़ा पार किया तब वो लोग एक अलग ही जगह पहुँच गए थे, जहाँ पे ना हवा थी ना पानी था। इवन टाइम भी वहाँ पर रुका हुआ था, जिसे देखकर तेउल तो हैरान रह गई थी। तो वो पूछती कि क्या ये कोई फोर्थ डायमेंशन है? लीगोन कहता है, पता नहीं, मैं तुम्हें ये साइंटिफिकली समझा नहीं सकता, पर यही जगह मेरी और तुम्हारी दुनिया को जोड़ता है। यहाँ बिताया एक मिनट हमारी दुनिया में घंटों के बराबर है। जो सब सुन तेउल तो हैरान रह जाती है। कमिंग बैक टू प्रेजेंट, तेउल और लीगोन एक जगह पर होते हैं जहाँ तेउल तो अपने फ़ोन में नेटवर्क ढूंढ रही थी, लेकिन यहाँ उसके फ़ोन पर नेटवर्क नहीं आता। लीगोन कहता है, अब तो तुम्हें मेरी बातों पर भरोसा हुआ ना? तेउल कहती है, दिखाई नहीं देता क्या मैं कितनी शॉक्ड हूँ। जो सुन जोयोंग कहता है कि ज़ुबान संभाल कर बात करो। इस पे तेउल कहती कि तुम तो कुछ बोलो ही मत, तुम तो मेरे दोस्त थे ना।
जोयोंग के पास गन देकर पूछती कि क्या ये असली गन है। तेउल तो गन निकालने ही जाती है, पर जोयोंग उसका हाथ पकड़ लेता है। तो लीगोन कहता है कि डोंट वरी, इसे गन संभालनी आती है। तो जोयोंग उसे अपनी गन दे देता है। तेउल चेक करती है ये तो असली गन है। देन वो लीगोन की ओर गन तान देती है और कहती है मुझे बस कुछ चेक करना है। इतने में सभी गार्ड्स उसकी ओर गन तान देते हैं और जोयोंग लीगोन के सामने आ जाता है। तेउल पूछती क्या ये देश और तुम यहाँ के राजा, ये सब सच है? लीगोन कहता है सब कुछ सच है, इसीलिए कुछ भी बेवकूफी मत करना, वरना ये लोग मुझे प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। इसीलिए तेउल जोयोंग को गन दे देती है और अभी तेउल को देखकर जोयोंग को याद आता है कि ये तो लेफ्टिनेंट जोंग तेउल है। जो सुन तेउल हैरान होती है पूछती कि क्या तुम भी मुझे जानते हो। सीन कट होता है, दोनों बोट से महल पहुंचते हैं, जहाँ दाइमा फिर से लिगोन पर गुस्सा होती है। सबसे पहले तेउल का सारा सामान वो एक बॉक्स में रख देती है, जहाँ उसकी आईडी देकर वो उसे पहचान जाती है। तो लिगोन कहता है कि अब तो आप भी पहचान गई ना। जो सुन तेउल हैरान होती है तो पूछती है कि क्या आप भी मुझे जानती हो। दाइमा तो तेउल को इसी रूम में रहने के लिए कहकर लिगोन को बात करने के लिए ले जाती है। तो तेउल इतने बड़े महल को हैरानी से देखने लग जाती है। तो दाइमा सनी को तेउल के पास भेजती है उसका ध्यान रखने के लिए, और उन्होंने खास ऑर्डर दिया था तेउल को स्टडी रूम में ही बंद रखने का जब तक वो यहाँ पर रहेगी। अब सनी को देखकर तेउल तो उसे नारी कहकर बुलाने लगती है, क्योंकि वो उसकी दोस्त नारी की हमशक्ल जो थी। तो सनी उसे अपने बारे में बताती है, जिससे तेउल अब थोड़ा थोड़ा समझने लगती है। जैसे उसके दुनिया में योनसोप का हमशक्ल यहाँ जोयोंग है, उसी तरह नारी की हमशक्ल सनी है। तो सनी उसके लिए एक मेडिसिनल टी लेकर आई थी जिससे उसे अच्छी नींद आएगी। तेउल कहती तुम चाहती हो मैं सो जाऊँ? सनी कहती है हाँ, मुझे आप पर नजर रखने का ऑर्डर दिया गया है, अगर आप सो जाएंगी तो हम दोनों के लिए ही अच्छा होगा। लेकिन तेउल को तो अभी यहाँ के बारे में बहुत कुछ जानना था, इसीलिए वो लैपटॉप या मोबाइल मांगती है। पर सनी कहती है कि आपका ये सब यूज करना अलाउ नहीं है। तो तेउल उसे वाइन लाने के लिए कहती है। सीन शिफ्ट होता है इधर जोयोंग पर, जो कि लीगोन के पैरेलल वर्ल्ड वाली बातों के बारे में ही सोच रहा था, इसीलिए वो स्टडी रूम में आ जाता है और सनी को बाहर भेजकर तेउल से पूछता है क्या तुम सच में किसी पैरेलल वर्ल्ड से आई हो। तेउल तो उसे देखकर हंसने लग जाती है, क्योंकि जोयोंग योनसोप के एकदम अपोजिट था। वो अपने साथ एक ग्लास लेकर आया था तेउल की फिंगरप्रिंट लेने के लिए। तो तेउल खुद से ही फिंगरप्रिंट देते हुए बताती है कुछ भी कर लो मेरे बारे में पता नहीं चलेगा, जिसका रीजन तुम अपने बॉस से पूछ लेना। जोयोंग पूछता है क्या तुम्हारे देश का नाम रिपब्लिक ऑफ कोरिया है। तेउल पूछती है तुम्हें कैसे पता, पर जोयोंग पूछता है कि तुम हो कौन और तुमने हमारे राजा साहब के साथ क्या किया है, क्या तुम्हारी वजह से राजा साहब के कंधे पर वो निशान आए हैं। तेउल पूछते कंधे पर कौन सा निशान, मैं तुम्हारे बॉस के इतनी क्लोज भी नहीं हूँ कि मुझे उसके बॉडी में क्या हो रहा है ये पता हो, इसीलिए जो पूछना है तुम अपने राजा साहब से ही पूछ लेना, क्योंकि उन्हें ही साइंस के बारे में ज्यादा नॉलेज है। इतने में सनी जोयोंग को बाहर बुलाती है, क्योंकि लिगोन तेउल के लिए खाना लेकर आया था। इससे पहले जोयोंग उससे कुछ पूछता, लिगोन कहता है कि मुझे पता है कि तुम्हारे बहुत सारे सवाल है, पर मैं कभी बाद में तुम्हें अच्छे से सब कुछ बताऊंगा, इसीलिए अभी वो उन दोनों को यहाँ से भेज देता है। जोयोंग सनी से पूछने लग जाता है कि क्या तुम्हें उस लड़की में कुछ अजीब लगा। सनी कहती है मैं तुम्हें कुछ नहीं बताने वाली, क्योंकि मैं सिर्फ दाइमा को रिपोर्ट करती हूँ। ये बोलकर वो चली जाती है। इधर तेउल लिगोन से कहती कि क्या तुम मुझे इस रूम में बंद करके रखने वाले हो। लिगोन उसे समझाता है कि मैंने तुम्हें यहाँ पर किसी को भी बिना बताए लाया है, इसीलिए सभी लोग अभी थोड़ा सा पैनिक हैं, क्योंकि ये उनके राजा की सिक्योरिटी का मामला है। तो तेउल उससे उसका फोन ले लेती है और कहती है उसे यहाँ के बारे में कुछ जानना है। तो लिगोन उसे खाने के लिए देता है। तो अब तेउल नखरे करने लग जाती है कि अगर इसमें जहर हुआ तो, इसीलिए तुम इसे पहले टेस्ट करो। लिगोन कहता है कि क्या तुम भूल गई कि ये मेरी दुनिया है और मुझसे रूडली बात करने के लिए तुम्हारा सर कलम भी किया जा सकता है। जो सुनते ही तेउल जल्दी से खाना खा लेती है। इतने में दाइमा पहुंच जाती है, जिन्होंने तेउल के सोने के लिए रूम का इंतजाम कर दिया था। तो वो लिगोन को यहाँ से भेजकर तेउल को उसके रूम तक छोड़ने के लिए जाती है, जहाँ वो तेउल से कहती है कि तुम्हें यहाँ किसी और से बात नहीं करनी है, स्पेशली राजा साहब के बारे में किसी से भी बात मत करना। तो तेउल उनसे पूछती कि आप लोग मेरा नाम कैसे जानते हो? तो दाइमा उसे बताती है कि पच्चीस साल पहले राजा साहब को तुम्हारा ये आईडी कार्ड मिला था, तब से वो आपके बारे में ही पता लगा रहे थे। हमारे किंगडम ऑफ कोरिया में कोई भी लेफ्टिनेंट जोंगतुल नाम की ऑफिसर नहीं है, बल्कि हमारे यहाँ की पुलिस फोर्स में लेफ्टिनेंट पोजीशन ही नहीं है, जो बात काफी अजीब है, इसीलिए आपका यहाँ होना हमारे लिए काफी शॉकिंग है। ये बोलकर वो चली जाती है। तभी उनके जाने के बाद खिड़की से लिगोन इस रूम में आ जाता है, जो तेउल के लिए कोक लेकर आया था, क्योंकि उसे पता था कि तेउल को नींद तो नहीं आने वाली, इसीलिए तेउल के कुछ पूछने से पहले ही वो बताता है कि मुझे गलत मत समझना, मैं बस तुम्हें अकेले नहीं छोड़ना चाहता था, इसीलिए तुम्हें कंपनी देने के लिए आ गया ताकि तुम डरो नहीं। तेउल पूछती तुम्हारे पास जो मेरा आईडी कार्ड है वो तुम मुझे कब दिखाने वाले हो? लिगोन कहता है कल। तेउल पूछती है सच में तुम्हारे पास मेरा कोई आईडी कार्ड है या फिर तुम नाटक कर रहे हो? लिगोन कहता है सच में मेरे पास है, पर अभी उसे देखने के बाद शायद तुम अभी अपनी दुनिया में वापस जाना चाहो, इसीलिए मैं अभी तुम्हें नहीं दिखा रहा। तेउल फिर से उसे कुछ रूडली कहने जाती है। इस पे लिगोन कहता है कि इस रूम में बहुत सारे कैमराज लगे हुए हैं, तो जरा सोच समझ कर बर्ताव करना, क्योंकि अभी हमें सिक्योरिटी टीम देख रही है। जो सुन तेउल तो थोड़ा डर जाती है। तो लिगोन उसे कहता है कि डोंट वरी, ऐसा कुछ नहीं है, पर तेउल को बिलीव नहीं होता। तो लिगोन उसके कंधे पर ही सर रखकर बैठ जाता है, कहता है अब तो बिलीव हुआ ना। पर तेउल धीरे से कहती है कि अपना सर हटाओ, ये उन्हें रोमांटिक लग सकता है जो सही नहीं है। लिगोन कहता है ऐसी कोई बात नहीं है। तो तेउल कहती कि बस हाँ या ना में जवाब देना, तुमने कभी किसी को डेट नहीं किया ना। लिगोन पूछता है तुम्हें क्या लगता है, गेस करो। ये बोलकर वो तेउल को किस कर लेता है। फिर पूछता है कि तुम्हें क्या लगता है कि मैंने पहले कभी डेट किया है या फिर ये मेरा पहली बार है और तुम मेरी पहली डेट। जो सुन तेउल तो उसे शॉकिंगली देखने लग जाती है। सीन शिफ्ट होता है, अगली सुबह हम देखते हैं तेउल के लिए उसकी रॉयल गार्ड की ड्रेस लेकर आता है और कहता है कि इसे पहनकर मेरे साथ चलो ताकि तुम्हें इस रूम में बंद रहना ना पड़े। मैं आज पूरा दिन बिजी रहने वाला हूँ, इसी बहाने तुम्हारे साथ टाइम भी स्पेंड कर लूंगा और दाइमा के देखने से पहले हमें निकलना है, इसीलिए चेंज करके जल्दी से बाहर आओ। पर दाइमा तो रूम के अंदर ही होती है और उनकी बात भी सुन लेती है। अब वो लिगोन को मना तो नहीं करती, पर ध्यान रखने के लिए कहती कि आप दोनों का कोई साथ में फोटो ना खींच ले। तो लिगोन अपने काम के लिए निकल जाता है। रॉयल गार्ड के गेटअप में तेउल भी चली जाती है, जहाँ पहले लिगोन को एक बास्केटबॉल मैच में जाना था, वहाँ से वो यूनिवर्सिटी में लेक्चर देने जाता है। लेक्चर के बाद उसे एक दूसरे शहर जाना था, इसीलिए लिगोन जोयोंग से कहकर तेउल के कैजुअल कपड़े मंगा देता है। तो जोयोंग तेउल को यहाँ के कुछ पैसे भी देता है और उसे शाम तक शहर घूमने के लिए कहता है ताकि उसका भी मूड ठीक हो जाए। पर लिगोन ने जोयोंग से तेउल पे नजर रखने के लिए भी कहा था ताकि वो कोई मुसीबत में ना पड़े। तो जोयोंग छुप कर तेउल को फॉलो करता है। इधर हमें लिरिम के बारे में एक और बात पता चलती है लिरिम ने दोनों दुनिया के बहुत सारे लोगों को एक दुनिया से दूसरी दुनिया में भेजा है और दूसरी दुनिया में उसके हमशक्ल को मरवाया है और दूसरी दुनिया में उन लोगों ने अपने हमशक्ल की जगह ले ली है, इसीलिए वो सभी लिरिम के लिए ही अब काम करते हैं। इधर तेउल बहुत सारी जगह जाती है, जहाँ एक मॉल में घूमते हुए उसे दो गुंडे देख लेते हैं, जो वही लोग थे जो फर्स्ट एपिसोड में रैबिट हुडी पहनी लड़की लूना के पीछे पड़े थे और तेउल को देखकर ये लोग लूना कहकर बुलाते हैं। ये लोग उसके पीछे जाने ही लगे थे, पर जोयंग उनके सामने आकर उन्हें रोक लेता है। तो ये दोनों तेउल की ओर इशारा करते हुए उसे बता देते हैं कि वही लड़की लूना है, लेकिन जोयंग अभी उन दोनों को यहाँ से भगा देता है और इस बात पर ज्यादा ध्यान नहीं देता। तेउल यहाँ के पुलिस स्टेशन जाती है शिंजे के हमशक्ल को ढूंढने के इरादे से, और उसे पता चलता है कि शिंजे नाम का कोई ऑफिसर नहीं है। तेउल अपने हमशक्ल को यहाँ नहीं ढूंढ रही थी क्योंकि उसे लिगोन ने काफी बार बताया था कि तेउल इस दुनिया में नहीं है, इसीलिए वो शिंजे के बारे में पता करने के लिए इस दुनिया में उसके एड्रेस पे जाती है, मगर वहाँ भी शिंजे नाम का कोई भी नहीं था।
तो वो इस दुनिया में अपने पुराने घर के एड्रेस पे जाती है, जहाँ वो किसी बोंगहुई नाम की औरत के बारे में पता करती है। लेकिन वहाँ रहने वाली लेडी बताती कि यहाँ कोई बोंगहुई नाम की लेडी नहीं रहती, इसीलिए वो बुसान सिटी लौटने के लिए मेट्रो स्टेशन पे जाती है। लेकिन टिकट के लिए उसके पास पैसे कम पड़ जाते हैं और अभी बुसान जाने वाली कोई बस नहीं थी। अब तेउल तो यहाँ पर फंस चुकी थी, लेकिन आज वो जो रॉयल गार्ड बनी थी उसकी आईडी कार्ड से उसे एक नंबर मिलता है लिगॉन के रॉयल कोर्ट का, जहाँ वो बार बार कॉल करके बताती कि मैं तुम्हारे राजा को जानती हूँ, वो मेरे दोस्त हैं और मैं अभी सियोल सिटी में फंसी हुई हूँ। पर रॉयल गार्ड्स उसे प्रैंक कॉल समझ लेते हैं, इसीलिए वो लोग अब बार बार कॉल काट रहे थे। लेकिन तेउल भी उतनी ही बार कॉल किए जा रही थी। एक बार उसका कॉल पिक कर लेता है तो वो बताती है कि तुम्हारे राजा साहब को बता देना कि मैं प्रिंसेस डायना हूँ। तो इतनी बार कॉल करने की वजह से लिगॉन तक ये बात पहुँच जाती है कि कोई प्रिंसेस डायना नाम से बार बार रॉयल कोर्ट के नंबर में कॉल करके कह रही है कि वो सियोल स्टेशन में फंसी हुई है। लिगॉन जो अभी अपने प्राइवेट हेलीकॉप्टर में था, प्रिंसेस डायना का नाम सुनते ही हेलीकॉप्टर को सियोल सिटी स्टेशन की ओर घुमाने के लिए कहता है। तेउल रास्ते में भटक ही रही होती है, इतने में जोयंग उसके पास चला आता है क्योंकि उसे खबर मिल चुकी थी कि लिगॉन अपने हेलीकॉप्टर में सियोल सिटी आ रहा है। अब राजा लिगॉन के अचानक से सियोल सिटी में लैंडिंग की न्यूज प्राइम मिनिस्टर कू के पास भी पहुंच जाती है, तो वो भी जल्दी से मेट्रो स्टेशन के लिए निकलती है। इधर लिगॉन भी फुल अपने रॉयल गार्ड्स की सिक्योरिटी के साथ बाहर आता है और तेउल से पूछता है कि तुम इतनी दूर क्यों आई और यहाँ तुम बोंगहुई नाम से किसको ढूंढ रही हो। जो सुनकर तेउल समझ जाती कि जोयंग उसे फॉलो कर रहा था। तेउल बताती कि जोंगहुई मेरी मॉम का नाम है, मैं जब पाँच साल की थी तभी उनकी मौत हो गई थी। तुमने बताया था कि मैं इस दुनिया में नहीं हूँ, पर मुझे लगा कि शायद मेरी मॉम की हमशक्ल इस दुनिया में हो सकती है, इसीलिए मैं उन्हें ढूंढ रही थी, लेकिन यहाँ भी वो नहीं है। तो लिगॉन पूछता है कि तुमने मेरे फोन में सर्च किया था किंग लिगॉन की एक्स गर्लफ्रेंड के बारे में, तुम मेरे बारे में जानने के लिए इतना क्यूरियस क्यों हो, जिससे तेउल थोड़ा एम्बेरस होती है। इतने में प्राइम मिनिस्टर कू यहाँ पर पहुंच जाती है, जिसे देख लिगॉन हैरान होता है, पर समझ जाता है कि उसके हेलीकॉप्टर के यहाँ अचानक लैंड करने की वजह से उसे मेरे यहाँ आने की खबर मिली। तभी प्राइम मिनिस्टर इनके पास चली आती है और लिगॉन से पूछती है कि राजा साहब आप इतनी रात को यहाँ कैसे, वो भी एक अनजान लेडी के साथ, वैसे ये है कौन। इतना बोलकर वो तेउल से हैंडशेक करने के लिए हाथ आगे बढ़ाती है और इसी की शुरुआत में हम प्राइम मिनिस्टर कू को देखते हैं, जिसे सेक्रेटरी आकर बताता है राजा का हेलीकॉप्टर सियोल सिटी में उतरने वाला है, जो जानते ही प्राइम मिनिस्टर सियोल सिटी में चली आती है। लिगॉन समझ गया था कि प्राइम मिनिस्टर को अब तेउल पर डाउट होगा ही होगा, लेकिन तेउल उससे कहती है कि डोंट वरी, मैं सिचुएशन संभाल लूंगी। प्राइम मिनिस्टर आती है तो तेउल उससे कहती है कि मैं एक ट्रैवलर हूँ और मैं पहली बार किंगडम ऑफ कोरिया आई हूँ। अब इससे पहले प्राइम मिनिस्टर उनके रिलेशन के बारे में कुछ भी पूछती, लिगॉन कहता है कि काफी रात होने वाली है, इसीलिए हमें जाना चाहिए, इसीलिए वो तेउल को लेकर चला जाता है। पर प्राइम मिनिस्टर को उन दोनों के रिलेशन को लेकर डाउट हो ही जाता है, क्योंकि ये पहली बार लिगॉन किसी लड़की के साथ था। प्राइम मिनिस्टर के बारे में बताऊं तो हर पॉलिटिशियन की तरह वो हमेशा पावर में रहने के लिए कुछ भी कर सकती है, इसीलिए वो लिगॉन के साथ एसोसिएट होती रहती है। इसीलिए पब्लिक में इन दोनों के रिलेशन को लेकर गॉसिप चलती रहती है। अब लिगॉन को पहली बार किसी लड़की के साथ देखकर प्राइम मिनिस्टर अपने सेक्रेटरी को तेउल के बारे में पता करने के लिए कहती है। तो इधर ये चारों महल की ओर जा रहे थे, जहाँ सामने लिगॉन की सेक्रेटरी भी बैठी होती है और तेउल को लिगॉन से कुछ पूछना था, इसीलिए लिगॉन तो तेउल के हाथ में लिखकर पूछने के लिए कहता है। तो दोनों एक दूसरे के हाथों में ऐसे सवाल पूछ रहे थे, जवाब दे रहे थे, जिन्हें देखकर सेक्रेटरी तो शॉक्ड होती है और वो याद करती है जब कुछ दिन पहले लिगॉन के साथ प्राइम मिनिस्टर के रिलेशनशिप के बारे में गॉसिप चल रही थी तो उन्होंने लिगॉन से इस बारे में पूछा था। तब लिगॉन ने उनसे कहा था कि डोंट वरी, मैं प्राइम मिनिस्टर को पसंद नहीं करता, बल्कि मैं तो उससे भी बहुत खूबसूरत एक लड़की को पसंद करता हूँ। Coming back to present, secretary जब तेउल को देख रही होती है तब लिगॉन उनसे कहता है कि यही है वो लड़की जिसके बारे में मैंने आपको कहा था, जोसुन सेक्रेटरी तो बहुत खुश होती है कि फाइनली अब दायमा को ज़्यादा फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन इधर प्राइम मिनिस्टर कू आकर तो काफ़ी गुस्सा होती है, क्योंकि वो लिगोन से शादी करके रानी बनना चाहती थी, लेकिन अब शायद तेउल उसके रास्ते में आ सकती है, जिस पर कू कहती कि मैं ऐसा तो नहीं होने दूँगी। अब महल पहुँचते ही लिगोन तेउल को लेकर किचन में आता है, जहाँ वो कहता है कि अब जब सेक्रेटरी मो को तुम्हारे बारे में पता चल गया है तो अब बाकी सबको भी जानने में देर नहीं लगेगी। तेउल पूछती, तुम मुझे किचन में लेकर क्यों आए हो? लिगोन कहता है कि तुमने पूरे दिन में सिर्फ़ एक सैंडविच ही खाया है, जो मुझे जोयोंग ने बताया था, इसीलिए साथ में कुछ खाना खाते हैं। ये बोलकर वो खाना बनाने लग जाता है। तेउल पूछती तुमने मुझे जानबूझकर कम पैसे दिए थे ना? लिगोन कहता हाँ क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि तुम कहीं ज़्यादा दूर जाओ, ताकि तुम्हें कोई प्रॉब्लम ना हो। तेउल कहती यहाँ पूरा दिन अकेले घूमने के बाद मुझे ये बात समझ आई कि तुम मेरी दुनिया में कितने अकेले थे। लिगोन पूछता क्या तुम्हें अकेलापन सा लगा? तेउल कहती काफ़ी फ्रस्ट्रेटिंग लगा कि मैं किसी को भी अपने बारे में नहीं बता सकती और बताया तो भी लोग बिलीव नहीं करेंगे। तो लिगोन तेउल को अपने पास आने के लिए कहता है, जहाँ वो अपने सर को उसके फोरहेड से टच कराता है और कहता है, मैं हूँ ना यहाँ पे। जिससे तेउल थोड़ा शाई फील करती है और कहती कि ये तुम्हारा फ़र्स्ट टाइम तो नहीं लगता। लिगोन कहता है कि कल रात इंटरनेट से मेरी कोई गर्लफ्रेंड है या नहीं तुम्हें पता नहीं चला। तो तेउल टॉपिक को चेंज कर देती है और कहती है कि लगता है तुम अच्छा खाना बना लेते हो। लिगोन कहता है शायद बना लेता हूँ, दाइमा ने मुझे अच्छा ही सिखाया है। तेउल कहती है कि मैंने तुम्हारे पिताजी और लेरिम के बारे में भी पढ़ा। लिगोन उसकी ओर देखने लगता है तो तेउल कहती है तुम एक काफ़ी अच्छे इंसान की तरह बड़े हुए हो। तभी उसकी नज़र पड़ती है लिगोन के गर्दन के निशान पे, जो कि पच्चीस साल पहले लिरिम ने बांसुरे के टुकड़े से उसके गले पे अटैक किया था, उसका निशान था। पूछने से पहले ही लिगोन उसे सब कुछ बता देता है। तो तेउल को उसके लिए काफ़ी बुरा फील होता है। Then लिगोन थोड़ा माहौल को नॉर्मल करने के लिए कहता है कि ऐसी कहानी सुनने के बाद एटलीस्ट तुम्हें मुझे हक तो करना चाहिए। जो सुन तेउल स्माइल करती है, फिर पूछते तुम तो आज मुझे मेरा आईडी कार्ड दिखाने वाले थे, जो तुम्हें पच्चीस साल पहले मिला था, और वैसे भी अभी मुझे मेरे दुनिया में भी तो जाना है। जो सुन लिगोन थोड़ा अपसेट हो जाता है कहता है कि मैं तुम्हें कहीं नहीं जाने दूँगा, तुम्हें यहीं मेरे साथ रहना होगा। अब लिगोन चाहता तो ऐसा ही था, पर वो तेउल को फोर्स नहीं करना चाहता था, इसीलिए खाना खाने के बाद बात करते हैं, कहता है सीन कट होता है, इधर हमें शिंजे को दिखाया जाता है, जो आज पूरा दिन तेउल से ना मिलकर उसे काफ़ी मिस कर रहा था। अपने स्लीपर्स को देखकर उसे एक फ्लैशबैक याद आता है, जब शिंजे हाई स्कूल में था, तब उसे कुछ स्टूडेंट्स मिलकर बहुत मार रहे थे। तभी उन्हें एक लड़की की आवाज़ सुनाई देती है, जो पुलिस को कॉल करके यहाँ की सिचुएशन के बारे में कह रही थी और यहाँ पर आने के लिए भी कहती है, जो कि तेउल थी। वो लड़के तेउल को माने जाते हैं, लेकिन तेउल उनकी बैंड बजा देती है, क्योंकि वो तो बचपन से ही टाइकोंडो एक्सपर्ट थी। इसके बाद हमें पुलिस स्टेशन का सीन दिखाया जाता है, जहाँ उन सारे स्टूडेंट्स के पेरेंट्स उनको डांटते हुए घर ले जाते हैं। शिंजे की हालत बहुत खराब थी, लड़ाई में उसके शूज़ भी गिर गए थे। तभी तेउल ने उसे अपने स्लीपर्स दिए थे और उसे अपने डैड के टाइकोंडो क्लब आने के लिए कहा था और तेउल ने ही उसे टाइकोंडो सिखाया था, जहाँ से उनकी दोस्ती की शुरुआत हुई और शिंजे उसे लाइक करने लगा था। इधर prime minister national security council की मीटिंग बुलाती है, क्योंकि कुछ बहुत बड़ी बात हो गई थी। इधर जोयोंग तेउल के फिंगरप्रिंट्स फॉरेंसिक भिजवाता है उसके बारे में पता करने के लिए और पुलिस से लूना के बारे में पता करता है, जहाँ उसे पता चलता है कि लूना के नाम से तो बहुत सारी कंप्लेंट्स हैं, जिससे उसे तेउल पर डाउट होता है कि कहीं वही तो लूना नहीं है। लेकिन तभी उसे भी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल से अलर्ट का मैसेज आता है। इधर खाना खाते हुए लीगोन तेउल को उसकी आईडी कार्ड दिखाता है, जिसको तेउल भी देखकर हैरान थी, पर उससे पूछते कि ये तुम्हारे पास पच्चीस साल पहले कैसे आ सकती है, तो मुझे कुछ दिन पहले ही इशू हुआ था। लीगोन कहता है कि अभी तक तो मुझे पता नहीं, पर पच्चीस साल पहले मुझे एक मिस्टीरियस पर्सन के पास से ये मिला था।
और वही पर्सन इन सब की शुरुआत और अंत है, जिसे मैं हर हाल में ढूंढ कर रहूँगा। तभी यहाँ पर जोयोंग आ जाता है, जो उसे एनएससी की मीटिंग के बारे में बताता है, जो सुनते ही लिगोन तेउल से कहता है कि मैं तुम्हें कल सुबह तुम्हारी दुनिया भेजने वाला था, पर शायद तुम्हें अभी जाना पड़ेगा। तो हमें पता चलता है कि जापान किंगडम ऑफ़ कोरिया में अटैक करने की तैयारी कर रहा था, इसीलिए लिगोन दाइमा से तेउल का सामान लाने के लिए कहता है। तो वो अपने रूम से एक बॉक्स लाने जाती है, जिसके अंदर तेउल का सारा सामान था, लेकिन उसमें से तेउल का अपना आईडी कार्ड मिसिंग था। दाइमा को समझ नहीं आ रहा था कि आईडी कार्ड कौन ले सकता है, इसीलिए वो पैलेस कंट्रोल रूम में कॉल करती है, पता करती है कि आज पूरे दिन में उनके रूम में कौन आया था। पर क्योंकि जोयोंग ने महल के सारे सिक्योरिटी कैमरास को ऑफ़ करने का ऑर्डर दिया था, जिससे तेउल के बारे में और किसी को पता ना चले, पर इस वजह से दाइमा को पता नहीं चल पाता कि आज उनके रूम में कौन आया था। तो वो बाकी सारा सामान लेकर लिगोन के पास चली आती है, जहाँ लिगोन जंग में जाने के लिए नेवी यूनिफॉर्म पहन लेता है। तो दाइमा उसे तेउल के मिसिंग आईडी कार्ड के बारे में बताती है कि शायद किसी ने उनके रूम से वो आईडी कार्ड चुरा लिया है। जो सुन लिगोन कहता है कि मैं आपको समझा तो नहीं सकता, पर लगता है कि ये सब कुछ होना तय था। पच्चीस साल पहले मुझे तेउल का आईडी कार्ड मिलना और आज हमारे महल से तेउल का असली आईडी कार्ड गायब होना, ये सब आपस में किसी न किसी तरह जुड़े हुए हैं। दाइमा को तो कुछ समझ नहीं आता। तभी यहाँ पर जोयोंग आ जाता है तेउल को लेकर। लिगोन तेउल से अकेले में कुछ बात करेगा कहता है, इसीलिए दाइमा और जोयोंग बाहर चले जाते हैं। तेउल उसे नेवी यूनिफॉर्म में देकर पूछते कि क्या तुम नेवी में हो? लिगोन कहता है हाँ, अभी मैं किंगडम ऑफ़ कोरिया का कमांडर इन चीफ हूँ, क्या तुम्हें अभी मेरी बात पर भरोसा है? तेउल कहती हाँ मुझे तुम पे भरोसा है। देन लिगोन उसका आईडी कार्ड देता है और कहता है कि शायद किस्मत में ये तुम्हारे पास ही जाना लिखा था। तेउल पूछते क्या तुम भी जंग में जा रहे हो? लिगोन कहता है हाँ, बट डोंट वरी, मैं सही सलामत जंग जीत कर तुम्हारे पास वापस आऊँगा। तेउल पूछते सच में आओगे? लिगोन कहता क्या तुम मेरे लिए वेट करोगी? इस पे तेउल कहती हाँ मुझे तुम्हारा इंतज़ार रहेगा, फिर मिलेंगे लिगोन। अब पहली बार तेउल के मुँह से अपना नाम सुनकर लिगोन कहता है मुझे लगता था कि मेरा नाम कोई नहीं ले सकता, पर आज से सिर्फ़ तुम मेरे नाम से मुझे बुला सकती हो। सीन कट होता है लिगोन तेउल को रिपब्लिक ऑफ़ कोरिया में पहुँचा देता है, जहाँ घर आकर तेउल अपने डैड को टाइट हग करती है क्योंकि उसने उन्हें बहुत मिस किया। तेउल के डैड उससे बाहर घोड़े के बारे में पूछते हैं। तेउल बताती है कि वो अपने घर चला गया। डैड कहते हैं कि बिना कुछ कहे ही चला गया, अजीब आदमी था, हमने इतने दिनों तक उसके घोड़े का ख्याल रखा और वो हमें बिना गुड बाय कहे ही चला गया। तो तेउल उन्हें बताती है कि उसने मुझे कहा कि वो कुछ दिनों में वापस आएगा। तो अगले दिन से ही तेउल अपने काम में लग जाती है। इधर जापान की आर्मी तो कोरिया पे अटैक करने ही जा रही थी, लेकिन कोरिया भी तैयार था, सिर्फ़ समंदर की ओर से ही नहीं, आसमान में कोरियन सोल्जर्स की फाइटर जेट्स भी रेडी थी। अब लिगोन के फाइटर जेट्स जापान आर्मी को वार्निंग देने के लिए फायर करते हैं, जो देखकर ये लोग समझ जाते हैं ये लोग कोरियन सोल्जर्स के सामने टिक नहीं पाएँगे, इसलिए जापान आर्मी कोरियन बाउंड्रीज के बाहर चली जाती है। इस तरह से इन्हें लड़ाई करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। इधर तेउल शाम को घर आती है, वो तो अभी से ही लिगोन को मिस करने लगी थी। तभी वो अपने पॉकेट से कुछ फ्लावर सीड निकालती है जो वो किंगडम ऑफ़ कोरिया से लेकर आई थी। वो याद करती है जब गोअन उसे उसकी दुनिया छोड़ने के लिए पोर्टल के अंदर आया था, तब तेउल ने पोर्टल के अंदर भी कुछ फ्लावर सीड्स को वहाँ की ज़मीन के अंदर बो दिया था। इस पर लिगोन ने उसे कहा था कि यहाँ पे ना हवा है ना पानी है, ना सूरज है ना टाइम है, तो यहाँ फ्लावर्स कैसे उग सकती है? तेउल कहती है वो कैसे पता चलेगा जब तक यहाँ कोई बीज लगाकर ट्राई ना करे। कमिंग बैक टू प्रेजेंट, तेउल अपने घर पे भी उन बीजों को लगाती है। इधर प्राइम मिनिस्टर का सेक्रेटरी बताता है कि उसे अपने रॉयल पैलेस के खबरी से पता चला कि राजा साहब की कोई मेहमान आई है जिसे वो खुद अपने साथ लेकर आए हैं, पर उनका चेहरा किसी ने नहीं देखा। पर उनके आने के बाद से ही पैलेस में सिक्योरिटी बहुत कड़ी कर दी गई है। इस पे प्राइम मिनिस्टर कहती है कि मैंने उसे देखा है, कल रात सियोल सिटी में जो लड़की राजा साहब के साथ थी वही थी राजा साहब की खास मेहमान, इसीलिए उस लड़की के बारे में जो हो सके सब पता करो। तो इसके बाद हमें प्रेसिडेंट गू की फैमिली के बारे में पता चलता है, जिसमें सिर्फ़ उसकी मॉम है और वो फ़िश मार्केट में फ़िश बेचती है, जो बहुत ही भली और डाउन टू अर्थ पर्सन है। तो एक दिन कोई उनके शॉप पर एक छाता छोड़कर चला गया था, जिसको वो अच्छे से रख देती है। इधर तेउल जो एक मर्डर केस की छानबीन कर रही थी, लिगोन के पास से सीज किए हुए नोटों को देखकर उसे फिर से लिगोन की याद आ जाती है। लिगोन ने जब उसे किस किया था, तेउल तो हैरान रह गई थी। वो तो बस लिगोन को ही देखे जा रही थी। फिर अचानक उसे कपड़े उतारने के लिए कहती है। लिगोन कहता है, थोड़ा ज़्यादा जल्दी नहीं हो जाएगा। पर तभी तेउल कहती है कि तुम्हारे कंधे पर कोई अजीब सा निशान है क्या? जोइंग ने मुझसे पूछा था कि कहीं मेरी वजह से तुम्हारे बॉडी पर वो स्कार तो नहीं आया। लिगोन कहता है, ये बात पूरी तरह से तो गलत नहीं है। तुमसे मिलने के बाद से ये निशान मेरे बॉडी पर आया था। ये बोलकर वो अपने कपड़े उतारने जाता है। तो तेउल उसे रोकते हुए कहती कि सारे उतारने की ज़रूरत नहीं है, बस दो बटन खोलो काफ़ी होगा। लिगोन कहता है कि मेरे शोल्डर्स काफ़ी चौड़े हैं, दो बटन खोलने से तुम मेरा कंधा नहीं देख पाओगी। तो तेउल कहती कि छोड़ दो, ज़रूरत नहीं है, अभी मुझे नींद आ रही तो तुम अपने रूम में जाओ। ये बोलकर उसे भगा दिया था। कमिंग बैक टू प्रेजेंट, तेउल के दिमाग में वो किस वाली बात ही घूम रही थी, इसीलिए अपने माइंड को शांत करने के लिए वो अपने केस पर रिसर्च करने लग जाती है, जहाँ पर वो एक मर्डर सीन पे पाए हुए फ़ोन की कॉल रिकॉर्डिंग सुनती है, जिसमें वो एक बंदे को प्रिंस बोयोंग को अपना डैड बताते हुए सुनती है और किंग हेजोंग को अपना ग्रैंडफादर, जो सुन तेउल हैरान होती है, क्योंकि प्रिंस बोयोंग और किंग हेजोंग लिगोन के दुनिया से है। प्रिंस बोयोंग लिगोन के अंकल हैं और किंग हेजोंग लिगोन के भी ग्रैंडफादर थे, जिनके बारे में तेउल ने लिगोन के फ़ोन पे सर्च करके पढ़ा था। तो रिपब्लिक ऑफ़ कोरिया में एक मर्डर सीन पे पाए हुए फ़ोन में ये सारी बातें सुन तेउल हैरान होती है। इधर पैलेस में तेउल का एक रबर बैंड छूट गया था। लिगोन तो उसे देखकर ही खुश होता है कि वो भी तेउल को काफ़ी मिस कर रहा था। दाइमा लिगोन को बताती है कि अभी तक उन्हें तेउल का आईडी कार्ड नहीं मिला, लगता है उसे किसी ने मेरे रूम से चोरी किया है, पर तुम चिंता मत करना, मैं उस चोर को ढूंढ लूँगी। तो लिगोन उन्हें कहता है कि दाइमा आप कितना काम करते हो, बचपन से मेरा और इस महल का ख्याल रख रहे हो, हर चीज को आपने प्रोटेक्ट करके रखा है, आपने उस जादुई बांसुरी के टुकड़े को छड़ी में छुपाकर प्रोटेक्ट करके रखा। दाइमा कहती है ये तो मेरा फ़र्ज़ है, उस गद्दार लीरिम की डेड बॉडी जब हमें मिली थी तब मैंने उस बांसुरी के दूसरे टुकड़े को उसके पास ढूंढा, लेकिन उसके पास नहीं मिली, शायद समंदर में कहीं बह गई होगी। इधर जोयंग को पता चलता है कि तेउल की फिंगरप्रिंट उनके देश में किसी से भी नहीं मिलती, जो सुन जोयंग हैरान होता है, पर वो अभी पुलिस को लूना के बारे में पता करने के लिए कहता है। अगले दिन प्रिंस बोयोंग लिगोन को सच बता ही देते हैं कि 25 साल पहले लिरिम की जो बॉडी मिली थी वो गद्दार लिरिम की नहीं थी, क्योंकि उस बॉडी का पोस्टमार्टम करने के बाद मुझे पता चला था कि वो बॉडी तो बचपन से ही अपाहिज थी। पर सबसे शॉकिंग बात तो ये थी कि उस बॉडी की फिंगरप्रिंट्स और डीएनए तक गद्दार लिरिम से मैच करता था, इसीलिए ये जानकर भी कि वो बॉडी असली गद्दार लिरिम की नहीं थी, मुझे तुम्हारे और हमारे देश के फ्यूचर के लिए वो झूठी रिपोर्ट देनी पड़ी, जिससे लिगोन तो कंफर्म हो जाता है कि लिरिम ज़िंदा है। पर हम तभी रिपब्लिक ऑफ़ कोरिया में लिरिम को देखते हैं, जो कि नारी के कैफ़े में आया था। यहाँ से जाते हुए बहुत बारिश और बिजली कड़क रही थी, तभी उससे युनसोप के जुड़वा भाई बहन टकराते हैं। तो हम देखते हैं लिरिम के फेस पर भी वो अजीब सा स्कार होता है, जिसे ये दोनों देखकर डर जाते हैं। लिरिम के जाने के बाद ही वहाँ पर युनसोप आ जाता है, तो काबी रोते हुए उसे बताने लग जाता है कि उस आदमी का चेहरा बहुत डरावना था। तो युनसोप उन्हें शांत कराकर घर ले जाता है। इधर लिगोन समझ जाता है कि लिरिम ने इस बांसुरी को हासिल करने के लिए उसके डैड को मारा है, और अगर वो अभी ज़िंदा है तो अब वो ये बांसुरी के दूसरे हिस्से को भी हासिल करने के लिए मेरे पीछे आएगा। सीन कट होता है रिपब्लिक ऑफ़ कोरिया में, जहाँ तेउल घर लौटते ही लिगोन को अपने घर के बाहर देखती है। उसे देख वो काफ़ी इमोशनल हो जाती है तो वो भाग के जाके उसके गले लग जाती है। तो गोन अपने मन में कहता है कि अगर लीरिम ज़िंदा है तो अब मेरी वजह से तेउल भी खतरे में है। तो इस एपिसोड सेवन की शुरुआत में ही हम लीरिम को देखते हैं, जिसके पास लिगोन के करीबी सभी लोगों के फ़ोटोज़ थे। प्रिंस बोयोंग, दाइमा जोयोंग, प्राइम मिनिस्टर और उसकी मॉम, और इधर रिपब्लिक ऑफ़ कोरिया से तेउल, शिंजे, यंसोप और नारी की फैमिली, उन सब की फ़ोटोज़ लगाई हुई थी। यानी अब लिरिम के निशाने पर लिगोन से रिलेटेड सारे लोग थे। तो एपिसोड सिक्स के आखिर में लिगोन जो रिपब्लिक ऑफ़ कोरिया चला गया था, ये सब उसके पहले के सीन्स हैं। इधर तेउल और शिंजे की टीम एक लड़की के मर्डर केस की छानबीन करने के लिए पहुँचते हैं। तो इस खून के केस में तेउल को डाउट होता है उस लड़की के बॉयफ्रेंड और उसकी रूममेट पर, इसीलिए वो शिंजे के साथ इन्वेस्टिगेशन चालू करती है। इधर दायमा सनी की हेल्प से एक मेड को पकड़ लेती है, जो महल की बातें बाहर जाकर बताती थी, लेकिन इसने तेउल का आईडी कार्ड नहीं चुराया था, इसीलिए दायमा सनी के साथ मिलकर महल के सभी एम्प्लॉयज़ पे नज़र रखने लग जाती है। इधर उस मरी हुई लड़की की रूममेट बताती है कि उस लड़की का एक बॉयफ्रेंड था, जिसके साथ उसके रिलेशन ठीक नहीं थे तो हो सकता है उसके बॉयफ्रेंड ने ही उसे मारा हो। तो तेउल की टीम उसकी बॉयफ्रेंड को ट्रैक करने लग जाती है। तभी हम देखते हैं लिरिम का एक खास आदमी छुपकर शिंजे पर नज़र रख रहा था। इधर किंगडम ऑफ़ कोरिया में लिगोन अपने इस हफ़्ते का सारा काम खत्म करके मौका देकर अपने घोड़े के साथ बैम्बू फॉरेस्ट की ओर निकल जाता है। लेकिन सामने तो जोयोंग खड़ा होता है, क्योंकि उसे पता था कि लिगोन फिर से भागने की कोशिश करेगा और लिगोन भी समझ जाता है कि इसीलिए आज महल में गार्ड्स बहुत कम थे। तो जोयोंग उसे कहता है कि आपके साथ धोखा हुआ है, जिसे आप तेउल समझ रहे हैं, वो यहाँ की एक चोर है और उसने बहुत सारे क्राइम्स भी किए हैं। इवन पुलिस स्टेशन में उसके नाम की एफआईआर भी दर्ज है। जो सुन लिगोन हैरान होता है तो उससे पूछता है तो क्या इसका मतलब तेउल की हमशक्ल हमारी दुनिया में है? जोयोंग उसे बार बार कहता है कि वो लड़की कोई लेफ्टिनेंट नहीं है, बल्कि लूना नाम की एक मशहूर चोर है, जिसे अभी पुलिस ढूंढ रही है और शायद आपको उसके बारे में पता है। इसीलिए या तो आप मुझे आपके साथ ले चलिए, वरना मुझे मारने के बाद ही आप आगे जा सकते हो। लिगोन कहता है, ठीक है, फिर चलो मेरे साथ, क्योंकि लिगोन ने पहले से ही उसके रॉयल कोर्ट में बताकर आया था जोयोंग कुछ दिनों की छुट्टी पर जा रहा है, जिसका जोयोंग को मैसेज भी आ जाता है, क्योंकि लिगोन जानता था कि जोयोंग उसे रोकने के लिए उसके पीछे यहाँ ज़रूर आएगा। बोलकर लिगोन बांसुरी वाली छड़ी के साथ नीचे उतरता है तो सामने दूसरी दुनिया का पोर्टल खुल जाता है, जिसे देख जोयोंग तो हैरान रह जाता है। सीन कट होता है, हम रिपब्लिक ऑफ़ कोरिया में लिरिम को देखते हैं, जिसके पास यहाँ का एक बहुत मशहूर बिजनेसमैन आता है, जिसका बेटा कुछ ज़्यादा ही एटीट्यूड मार रहा था। इतने में अचानक सब कुछ रुक जाता है, जो देख लिरिम समझ जाता है कि लिगोन फिर से रिपब्लिक ऑफ़ कोरिया में आया है। कुछ देर में सब कुछ नॉर्मल हो जाता है तो लिरिम उस बिजनेसमैन के बेटे को मरवा देता है और उसकी जगह किंगडम ऑफ़ कोरिया से उसके हम दायमा को लिगोन के रूम से एक नोट मिलता है, जिसमें उसने लिखा था कि मैं कुछ दिनों के लिए बाहर जा रहा हूँ, आप चिंता मत करना, जोयोंग मेरे साथ है और हम दोनों अगले फ्राइडे तक लौट आएँगे, इसीलिए प्लीज़ आप इस बार भी हमेशा की तरह महल में सब कुछ संभाल लेना। तो दायमा को अब भी लिगोन की काफ़ी फ़िक्र होती है। इधर तेउल पुलिस स्टेशन में अपना कुछ काम कर रही होती है, तभी वो कंप्यूटर पर किम गेदोंग की फ़ाइल देखती है, जो नाम तेउल ने ही लिगोन का रखा था फ़र्स्ट एपिसोड में। अब इसे देख फिर से वो लिगोन को काफ़ी मिस करने लगती है। काम खत्म करके जैसे ही वो घर पहुँचती है तो घर के बाहर उसे लिगोन दिखाई देता है, जिसे सही सलामत देख तेउल काफ़ी इमोशनल होती है, क्योंकि जापान के साथ जंग के बाद से तेउल को उसकी कोई खबर नहीं मिली थी। लिगोन पूछता है, कैसी हो तुम, क्या तुम मेरा वेट कर रही थी? तेउल स्माइल करते हुए हाँ कहती है। लिगोन कहता है, ये जानकर मुझे चैन पड़ा, वरना मुझे डर था कि शायद तुम मुझे दोबारा देखना नहीं चाहोगी। इतने में तेउल भाग की लिगोन के गले लग जाती है, जिससे लिगोन भी खुश होता है। इसके बाद वो तेउल को लेकर एक जगह पे आता है जो उसने रेंट पे लिया था।
पर अंदर आकर देखती कि वहाँ तो जोयोंग खड़ा था, पर तेउल उसे यूनसब समझ लेती है और उसे ऐसे अजीब कपड़ों में देखकर पूछती है कि ये अपना क्या हाल बना रखा है तुमने? तुमने काबी और यूनबी को कहाँ छोड़ा? वहीं जोयोंग तो बस उसे शॉकिंगली देखे जा रहा था, जिससे तेउल को उस पर डाउट होता है तो वो लिगोन से पूछते कि कहीं ये जोयोंग तो नहीं है। लिगोन कहता है हाँ मुझे इसे लाना पड़ा, वरना ये मुझे अकेले आने नहीं देता। इधर तेउल तो काफी परेशान होती है कि अगर जोयोंग को यहाँ पर किसी ने देख लिया तो क्या होगा। लिगोन कहता है डोंट वरी, ऐसा कुछ नहीं होगा। इतने में यहाँ पर यूनसब चला आता है। अब जैसे ही दोनों एक दूसरे को देखते हैं दोनों तो हैरान रह जाते हैं। यूनसब तो कुछ ज्यादा ही शॉक्ड होता है कि वो तो बेहोश ही हो जाता है। तेउल उसे चेक करने जाती है तो यूनसब के गालों पे थप्पड़े मारकर उसे उठाती है। तो वो तेउल से कहने लग जाता है कि अभी क्या हुआ था, मैंने अभी अपने आप जैसा किसी को देखा सामने। अपनी बाएं और जोयोंग को देखकर कहता है कि वाह, ये तो एग्जैक्टली मेरे जैसा दिखता है। तो दोनों एक दूसरे से पूछते हैं कि तुम हो कौन। यूनसब तो अभी भी काफी हैरानी में था। तो तेउल उसे समझाने लग जाती है पैरेलल वर्ल्ड के बारे में, जहाँ से लिगोन और जोयोंग आए हैं। पर यूनसब तो इस बात से ज्यादा सरप्राइज था कि मैं इतना ज्यादा हैंडसम दिखता हूँ, मुझे तो पता ही नहीं था। जोयोंग पूछते क्या तुम्हारे आसपास के लोग तुम्हें हैंडसम नहीं बुलाते, जो यूनसब को कभी किसी ने नहीं कहा था। तो यूनसब कहता है ये सब छोड़ो, यानी सच में राजा साहब की कहानी सच थी और वो किसी दूसरे दुनिया से आया है और ये मेरा हमशक्ल राजा साहब का बॉडीगार्ड है और सच में तुम लोग किसी दूसरी दुनिया से हो। जोयोंग हाँ कहता है। जो सुन यूनसब काफी शॉक्ड होता है। तो तेउल अभी उन सबको यूनसब के घर चलने के लिए कहती है, क्योंकि यूनसब अकेले अपने ट्विंस भाई बहन के साथ रहता है। यूनसब के घर आते ही जोयोंग तो पूरे घर की चेकिंग करने लग जाता है। यूनसब तो लिगोन से कुछ ज्यादा ही फ्रैंकली बात कर रहा था और उसे तुम तुम कहकर बुला रहा था। जो सुन जोयोंग तो उसकी ओर गन पॉइंट कर देता है और वार्निंग देते हुए कहता है कि राजा साहब के साथ रूडली बात करने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई। इतने में तेउल आती तो उसे शांत कराती है। फिर उन दोनों को बैठा के अच्छे से सारा सिचुएशन समझाती है और दोनों को कभी भी साथ में बाहर निकलने से मना करती है, जिस वजह से तो दोनों में बहस छिड़ जाती है कि कौन कब बाहर जाएगा। तो लिगोन उन्हें शांत कराता है और अभी दोनों को यहीं पे रुकने के लिए कहकर तेउल के साथ डिनर करने चला जाता है। तो जोयोंग यहाँ की फोटोज को देखने लग जाता है। अब यूनसब और जोयोंग के पेरेंट्स की भी शक्ल सेम थी, लेकिन जोयोंग के कोई भाई बहन नहीं थे, जिनके बारे में पूछने पर यूनसब बताता है कि मेरी फैमिली बुसान में रहती है, लगता है तुम्हारे मम्मी पापा को टाइम नहीं मिलता होगा, इसलिए तुम्हारे भाई बहन नहीं है। तो जोयोंग बताता है कि उनका काफी टाइम पहले ही डिवोर्स हो गया था। जो सुन यूनसब उसे सॉरी कहता है, पर इसके बाद भी इनकी नोक झोंक कंटिन्यू ही रहती है। इधर तेउल और लिगोन तो मस्त अपने डेट पर आते हैं, जहाँ पे तेउल उसे यहाँ यूज करने के लिए एक फोन देती है और उसके जान पहचान के सारे नंबर सेव कर देती है। लिगोन उसे कहता है कि मैंने तुम्हें बहुत ज्यादा मिस किया। तेउल भी कहती है कि मैंने भी तुम्हें बहुत मिस किया। लिगोन तो पूरे टाइम तेउल का हाथ होल्ड करके रखता है एंड दोनों मस्त अपना डिनर एंजॉय करते हैं। जिसके बाद तेउल सनग्लासेस पहन लेती है, लिगोन से कहती है कि मुझे तुम्हें कहीं ले जाना है जहाँ मैं हमेशा अपने डेट के साथ जाना चाहती थी। सीन कट होता है एक शॉप पर, जहाँ गन से बलून फोड़ने पर गिफ्ट्स मिलते हैं, जहाँ तेउल खुद ही सारे टारगेट फोड़ कर एक बड़ा सा स्टफ टॉय जीत लेती है। अब उसकी शूटिंग देख लिगोन तो हैरान रह गया था। तो उसे कहता है कि तुमने जरूर पहले से ही शॉप ओनर के साथ सेटिंग कर रखी होगी, तभी तुमने सारे टारगेट्स हिट किए, वरना मुझसे तो बस एक दो ही लगे। तो तेउल अपने शूटिंग की वाहवाही करने लग जाती है, क्योंकि पुलिस एकेडमी में ट्रेनिंग के दौरान तेउल उसके बैच की बेस्ट शूटर थी। तो दोनों मस्ती से यूनसब के घर की ओर आने लगते हैं। तभी तेउल उसे उस ऑडियो रिकॉर्डिंग के बारे में बताती है, जो सुन लिगोन हैरान होता है। सीन कट होता है। देन हम इधर लिरिम को देखते हैं, जो कि रिपब्लिक ऑफ कोरिया में ही था और यहाँ का न्यूज़पेपर पढ़ रहा था, जिसमें US president Donald Trump North Korea के प्रेसिडेंट किम जोंग उनसे मिलने आए थे। तभी लिरिम का ड्राइवर, जो कि लिरिम का सबसे खास आदमी है, पूछता है कि आगे का प्लान क्या है। लिरिम कहता है जो मैंने सोचा है वही होगा। देन इधर लिगोन और तेउल को देखते हैं, जो कि उसी रिकॉर्डिंग को सुन रहे थे, जिससे लिगोन समझ जाता है कि ये बातें किंगडम ऑफ कोरिया की है, पर मेरी दुनिया की बातें इस दुनिया के किसी आदमी के फोन में क्यों होंगे। लिगॉन तेउल को इन सबसे बाहर रहने के लिए कहता है, पर तेउल कहती है कि ये मेरा केस है, इसीलिए मुझे इन्वेस्टिगेट तो करना ही होगा कि आखिर हम दोनों की दुनिया मिक्सअप क्यों हो रही है, इसीलिए मुझे सब कुछ जानना है कि इस दूसरी दुनिया की शुरुआत कैसे हुई। तो लिगॉन उसे लिरिम के डेड बॉडी का ऑटोप्सी रिपोर्ट दिखाता है और स्टार्टिंग से सब कुछ बताना शुरू करता है कि जादुई बांसुरी के लालच में मेरे अंकल ने मेरे पापा को मारा, जिससे बांसुरी के दो टुकड़े हुए, आधा हिस्सा मेरे पास रह गया और आधा उनके पास। उसी बांसुरी के जरिए तुम्हारी दुनिया का दरवाजा खुला, जिससे लिरिम इस दुनिया में आया और उसने यहाँ अपने हमशक्ल को मार के किंगडम ऑफ कोरिया में फेंक दिया, जिससे अब तक हमें लग रहा था कि लिरिम मर चुका है, लेकिन वो अभी जिंदा है और वो भी मेरी तरह दोनों दुनिया में आ जा सकता है। वो जिंदा है यानी अभी उसकी उम्र 69 इयर्स की होगी, इसीलिए तुम उसके फिंगरप्रिंट्स और डीएनए मैच करके देखो कि इस दुनिया में उसकी फिंगरप्रिंट्स किससे मैच करता है और लिरिम के हमशक्ल का पता करो, जिससे शायद हमें पता चले कि वो इतने सालों से यहाँ क्या कर रहा था। तो तेउल से पूछती कि तुम्हारी दुनिया में यनसोप और नारी की जैसे हमशक्ल है, तो क्या वैसे मेरी भी हमशक्ल तुम्हारी दुनिया में है। अब जोयंग ने जिस लूना के बारे में लिगॉन को बताया था उसके बारे में अभी तक लिगॉन कंफर्म नहीं था, इसीलिए अभी उसे उसके बारे में कुछ नहीं कहता। तो अगले दिन तेउल फिंगरप्रिंट मैच करने को देती है, जहाँ लिरिम की फिंगरप्रिंट मैच कर जाती है, इवन ब्लड ग्रुप भी मैच करती है, जिसका नाम ली सांगजे था, जिसकी 24 साल पहले मरने की रिपोर्ट थी और रिपोर्ट के हिसाब से यंगसुन केयर सेंटर में उसकी मौत हुई थी, जो कि लिरिम ने ही उसे यहाँ मार के ये सारा ड्रामा क्रिएट किया था। तो ऑफिसर इसके फैमिली का भी डेटा निकाल देती है, जिसमें ली सांगजे का भाई यानी कि लिगॉन के पिताजी का हमशक्ल, उसे भी लिरिम ने मार के एक्सीडेंट का रूप दे दिया था। इवन इसमें छोटे लिगॉन के हमशक्ल की भी मौत के बारे में लिखा हुआ था, जिसका नाम इस दुनिया में जीहुन था। अब तेउल ने किंगडम ऑफ कोरिया में लिगॉन के बचपन की फोटोज देखी थी, इसीलिए वो समझ जाती है कि लिगॉन का हमशक्ल भी था इस दुनिया में। Then इधर हम लिगॉन को देखते हैं, जो कि जोयोंग को लिरिम के बारे में सब कुछ बता देता है और उसे कहता है कि मैं फ्राइडे को चला जाऊंगा, लेकिन तुम्हें इसी दुनिया में रहना होगा। मैं तुम्हारी जगह युनसुप को अपने साथ ले जाऊंगा ताकि तुम यहाँ उस लिरिम को मार सको, और अगर वो मुझे किंगडम ऑफ कोरिया में मिला तो मैं उसे वहीं पर मार दूंगा। लेकिन जोयोंग को अभी तक इन सब पे बिलीव नहीं हुआ था। और इतने में टाइम स्टॉप हो जाता है। लिगॉन समझ जाता है कि लिरिम एक दुनिया से दूसरी दुनिया गया है, पर लिगॉन को समझ नहीं आता कि लिरिम किंगडम ऑफ कोरिया गया है या इस दुनिया में आया है। लिगॉन फील करता है कि इस बार टाइम थोड़ा ज्यादा देर तक रुक गया था पिछले दो बार के मुकाबले। जोयंग को बिलीव कराने के लिए वो एक कागज में कुछ लिखता है और उसके पॉकेट में डाल देता है। कुछ देर बाद जब टाइम नॉर्मल होता है तो वो जोयंग को अपना पॉकेट चेक करने के लिए कहता है, जिसमें लिखा हुआ था कि क्या ये प्रूफ काफी है, जिससे को बिलीव हो जाता है। लेकिन जोयंग को अभी लिगॉन की फिक्र थी, इसीलिए लिगॉन कहता है कि मैं अपना ख्याल रख लूंगा, उसे मेरे पास का बांसुरी का दूसरा हिस्सा चाहिए होगा, जिसे हासिल करने के लिए वो जरूर आएगा। तो अगर वो इस दुनिया में है तो सिर्फ तुम ही उसे पहचान सकते हो, इसीलिए मेरे लौटने के बाद अगर वो तुम्हें दिखा तो तुम उसे मार देना, और ये मेरा ऑर्डर है। इसीलिए जोयंग को मानना पड़ता है। इधर किंगडम ऑफ कोरिया में जिस पुलिस वाले को जोयंग ने लूना के बारे में पता करने के लिए कहा था, वो जोयंग को कॉल करने की कोशिश करता है पर उसका कॉल नहीं लगता, इसीलिए वो रॉयल कोर्ट में कॉल करके बता देता है कि वो लूना नाम की लड़की दूसरे शहर के जेल में थी और जो फिंगरप्रिंट्स मिस्टर जोयंग ने मुझे भेजा था वो लूना से हंड्रेड परसेंट मैच करती है। इधर प्राइम मिनिस्टर भी अपनी पहुंच लगाकर लूना के बारे में पता कर लेती है कि वो अभी जेल में हर कुछ टाइम में छूटने वाली है। अब प्राइम मिनिस्टर तो उसे लिगॉन की गेस्ट यानी कि तेउल समझ रही थी, इसीलिए उसे जेल में देखकर वो तो हैरान होती है। तो वह अभी के अभी उसे मिलने जाने के लिए तैयार होती है, लेकिन तभी प्राइम मिनिस्टर के मॉम के नाम से एक पार्सल आता है जिसे वो खोल कर देखती है तो उसमें एक न्यूज़पेपर होता है, जो कि वही पेपर था जो कि लिरिम पढ़ रहा था।
जिसके फ्रंट पेज में वही US president Donald Trump North Korean president Kim Jong Un से मिलने आए थे, इसकी न्यूज़ थी। नॉर्थ कोरिया और किम जोंग उन का नाम सुनकर प्राइम मिनिस्टर हैरान होती है, क्योंकि इस दुनिया में नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया कभी अलग देश बने ही नहीं थे, सिर्फ़ किंगडम ऑफ़ कोरिया था। इसीलिए प्राइम मिनिस्टर इस न्यूज़पेपर को फेक समझकर साइड में रख देती है। इधर लूना जेल से आज़ाद हो जाती है, थोड़ी दूर जाती है उसके सामने प्राइम मिनिस्टर आ जाती है, कहती है दोबारा मिलकर अच्छा लगा, पहचाना मुझे। लूना जो कि अपने उसी रैबिट हुडी में थी, हुडी निकालती है और प्राइम मिनिस्टर के पास चली आती है, जिसके साथ ही एपिसोड सेवन का एंड यहीं पर होता है। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए तो do subscribe and hit the bell icon. मिलते हैं अगले पार्ट में, तब तक के लिए take care and bye bye.